शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें जाती हो बस माँ विशाल तेरी बापजी को पुगिस ले गई मैं सब जानता हूं माँ बेचे वो देर दिन से भूके उन्होंने गवाई क्या देदी अपनी जानी बस मुसीवत में डाली है तो फिकर मत कर माँ मैं बापजी को भी लेकर आता हूं अच्छा जल्दी जल्दी ज मास्टर अभी तो ये कोट की पहली टारी की टैयारी चल रही है कानून में एक बात को कई बार बोलना पड़ता है और कई बार लिखना पड़ता है क्या लिखना पड़ता है मैंने तो कहा है कि पुलिस जब जहां मेरी मौजूदकी चाहेगी मैं पहुंच जाओंगा तो फि अपनी कारवाई पर ध्यान दीजे इन पेपर को दुबारा तैयार कर रहें तब मैं इन पर साइंट करूँगा अब जी आप ठीक है आप लोगों का ऐसे कैसे मेरे फादर को यहां ले आए हम अपनी ड्यूटी कर रहे हैं क्यूटी कर रहे हैं एक कवा के घर में पुलीस किस इस्पेक्टर में आप ठीक है रहे हैं मैं समझता हूं आपकी बात को अरे यह सब टांग डालने के पहले समझना चाहिए था ना अरे यह तो बुद्धा है इसका दिमाग बरोबर नहीं है इस्पेक्टर उची आवासे बात नहीं करने का इधर तम ही से तुझे बात करने की क्या यह तरीका बुसर्ग से बात करने का क्या कर लेगा तु अंदर कर देगा न मुझे शाल वाब जी ठाएचाए अब यह कारवाई में आगे बढ़ा हूँगा बहुत नशाल है तुझे इस्वर्टी का आपकी कोई गलती नहीं तिमाग इसी का खराब हो गया चल तुमें जल मैंके तो चल कर चुकी है जिसे तीन तीन कतल करके पूरे शहर में देशेत पहला रखी है वो मुझे ता केस लेडर की बात कर रहा है तीन नहीं चार-चार खुन की है मैंने लगता है शाम का अखबार आपने पढ़ा नहीं पुलीस में मेरे नाम के साथ खुनी जोड़ दिया है मगर मैं खुनी तब ही माना जाऊँगा जब अदालत मुझे खुनी करार देगी और खुराना साहब आप जैसे काबिल वकील के लिए मुझ जैसे लोगों को अदालत से बचाना चुटकियों का खेल है मिस्टर विशाल अगनोतर मैं आदालत में इंसाफ के लिए लड़ता हूँ तुम जैसे खुनीयों की बेरोई करने के लिए तालिब नहीं लिया है मैंने कोई गुना नहीं हुआ है मुझ से जो हुआ उसे खुना मत बोलिये क्योंकि वह जरूरी था इस शहर के लिए इस शहर के स्कुन के लिए उन चार लोगों की पहचान मिटाकर मैंने एक नेक काम किया मिस्टर गुराना और इसके लिए मैं जेल की सलाकों के पीछे अपनी जिन्दगी नहीं गुजाना चाहता नहीं पुलीस से भागते हुए चीरा चाहता हूँ क्योंकि मैंने कोई गुना नहीं किया है और आप, आपके बारे मैं सब जानता हूँ मैं कितने गुनिकारों को छुड़ाया आपने और उनको छुड़ाने के लिए कितनी कीमत लिया आपने सब जानता हूँ अब खुद को नंगा करने में ज्यादा वक्त मतलो कुराना, साफ साफ बताओ के क्या रखम चाहिए, पांच करोड, दस करोड, हाँ शराब क्योंगे? बाई शराब नहीं पीता मिस्टर विशाल, तुमने अपने केस के लिए जो कीमत लगाई है, उससे मुझे इतराज नहीं है मगर एक बात मैं भी जानना चाहता हूँ जिस आदमी के पिछे पुलिस लगी है, जो पनाहा के लिए शहर का एक कोणा तलाश रहा है, उदस करोड का इंतजाम कहां से कर पाएगा? पुराना, साहब, अगर मैं बदनाम हुआ हूँ, तो थोड़ा सा नाम भी कमाया है, पैसे आपको मिल जाएंगे ठीक है, तुम अंपा कमिट्मेट पूरा करो, और पुलिस को सरेंडर करो विस्तृत समाचार इस प्रकार है, एक अपराधी विशाल अगनियोत्री और पुलिस के बीच चल रही आँख में चॉली, आज समाप्त हो गई विशाल अगनियोत्री ने आज पुलिस के सामने आत्म समर्पन कर दिया, इस सप्राधी को चार बड़ी हस्तियों के कतल के मामले में चार्च शीट किया गया था, और पुलिस इसकी तलाश में थी मिस्टर खुराना, विशाल तो पुलिस के आगे सरेंडर करने का क्या यहीं मतलब है, कि उसने ही खुन किये है, आप बहुत समेड़ रहे है, विशाल के सरेंडर करने के पिछे यह है, को फिलाल की परिशानी उसे बचता जाता है, सर आप अब अब तक अपने कारियर में यह खुन ही हो जाता है, इसका फैसा आदालत करगी, आप इंतजार कि यह सच्चा ही सामने आजाएगी, आज बाज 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 बास, वन लास क्वेशन सर्थ, यह बबस तुभी साइन करने है, विशाल, कोड में तुम्हारे केस को दाखिला तो मिल गया है, साथ तारिख मि पैचान के है, वो तुम्हारा खास कया रखे है, बस, अब तुम यहाँ कुछ गड़ बर्बत करने, तैश मैं अगर तुम्हारा खुद पर गाबू तो रहता ने, और मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी चार्श शिक में कोई नहीं बात चुड़ेगा, पहली कुछ तारिख हो पहली चाहता कि मेरी चार्श शीट में कोई छोटी मोडी बात चुड़े, आप मुझे लेकर ऐसे ही परिशान है, हाँ विशाब, मेरी करियर काई परिदा किस है, जिसे लेकर मैं वाकई परिशान हूँ, जिन्दके में कभी शिकस नहीं देखी, शायद ये भी वजह हो सकती खुराना साब, आपकी काबलियत पर आप से स्यादा मुझे भरोसा है, ये केस आप ही जीतेंगे, यकीन कीजिए, इस केस के बाद, कानून के इतिहास में, आपका नाम याद रखा जाएगा इसाद शिकस पर आप से साब, इसक्राना साब कर दिया, इसलिए तारिखो पुलिस की धजिया हुड़ा ये उन्होंने, आपका झार देखा एक हमिशा के ऐन खुटे शायएं, आपका ऐम. वुचcel वुच steps करते हैं वुच के पाहि करते हैं वुच ुच करत न जचो अ सबफ वॉर वुच ~! विशाल अगली होत्री के लिए विशाल अगली होत्री के लिए जितने भी सबूत मैंने जोटाए है पिछली तीन तारीखों से मिस्टर खुराना मेरी हर विटनेस हर एविडेंस का तोड़ निकालते आए है मिलॉर्ड मिस्टर खुराना अपनी काबलियत के दम पर जूट को सच्चाई के लिबास पेनाने में कामियाब हो चुके है लेकिन मेरा प्रियास अब भी जारी है कि अदालत कहीं कोई गलत फैसलना सुना दे विशाल जैसे खुनी को बाइज़त बरी करने का मतलब देश के नौजवानों को अतंग के रखते पर अब्जेक्शन मिलोड मिस्टर सिला इस केस के मुतलिक बातों से हट रहे है यहां अदालत में ये कारवाई चल रही है कि विशाल अग्निहुत्रिका इन चार कतलों से ताल्लुक है या नहीं और मेरे काबिल दोस्त वजा इस मुद्दे पर बात करने के इस देश के भविश्य के बारे में चिंता कर रहे है ओडर ओडर मिलोड मैं इनके परेशानी समझ सकता हूँ पिछली तारिखों में विशाल अग्निहुत्रिके खिलाफ कोई सबूत या गवाज उटाने में ये लाकाम रहे है और आज की तारिख में भी अदालत के सामने कुछ कहे नहीं या रखने के लिए इनके पास कुछ भी नहीं बचा है परेशान होकर ये कुछ टडलते हैं तलाशते हैं और बाच्चित के रुख को कई और मोड देते हैं मिलोड मैं पिछली तारिक के उस मुद्बे को दुबारा उठाना चाहता हूँ ये लॉड साथ नौंबर की ही रात एक बुढ़ी आवरत अपने बच्चे के साथ जिम्बूर नाके बे एक रिक्षावाले से टकनाती है वहां मवजूद विशाल अगने हुद्रिक के नजर उस हाथ से बरिपड़ती है वो भाग कर उस रिक्षावाले को पकरता है और उस बुढ़ी आवरत और बच्चे को लेकर बॉंबे उस्पिल पहुशता है वहां के डूटी ओफिसर डॉक्टर पडेल अपने नजरी की पोलिस टेशन शांतिनगर को इस केस के बारे में इंफॉर्म कर देते है उसके बाद इंस्पेक्टर शर्मा और हवालनारमातरी अपनी कारवाई पूरी कर देते है मिलोड इस सच को साबित करने के लिए मैं आपके सामने कुछ सबूत और गाह पेश करने की इजाज़त चाहता हूँ मिलोड ये पूरी तर साबित हो चुका है कि मेरे मुख्किल का इन में से किसी भी एक कत्र में कहीं कोई हाथ नहीं है अब ये सवाल उटता है ये बेकसुद नौजवान अपने सर पर चार चार खून के इल्जाम लेकर इस अदालत में क्यों खड़ा है मिलोड ये नौजवान पुलिस की जादी दुश्मन का शिकार हुआ है कुछ हर से पहले नादा चोप पुलिस सेशन में इस नए पुलिस की ज्यादती के खिलाफ आवाज हुटाई थी वहां उसकी पुलिस के साथ हाता पाई भी हुई थी जिसके लिए इसने चार राते पुलिस नाकप में गाड़ी तब से नवजवान पुलिस के नजरों में चड़ गया था फिर पुलिस ने अपने नाकामे को शुपाने और अपना सिक्का जवाने के लिए इन कत्लों के साथ इस विशाल का नाम जोड दिया था अधालत में इस मामले की अब तक हुई कारेवाई पर गौर करने के बाद एक बात साफ हो जाती है कि पुलिस के पास ऐसा कोई ठोस सुबूत या गवाह नहीं है जिसके आधार पर मुल्जिम विशाल अगनिहुत्री को कातिल माना जाए वकिली सफाई की दलिले और विशाल के बचाओं में रखे गए सारे सुबूत भी यही साबित कर रहे है लिहाजा यह अधालत विशाल अगनिहुत्री को बाइज़त परी सब्सक्राइब टोडिए जेने! पोर्डर, एाइन से पाटिए! ओर्डर, ओर्डर! आधालत जोहीन है! इस पॉर्डर एफॉर्ड जेने! आइन से फॉर्ड़ जेने! आप नहीं भागुए रहे रहे हैं! भागूंगा नहीं मैजिस्ट्रे जेवन डोग्रा साहब चक्दीश कुराना की लाश बढ़ी है यहाँ पर मार दिया इसे मैंने और आप आप ये कुर्सी छोड़ दो आपको इस कुर्सी पबेटने का कोई हक नहीं अरब बचा लिया आज मैंने आपको एक गलत फ़सला सुनाने जा रहे थे आप और ये ये चक्दीश कुराना इसने इस अदालत में ये थाबत कर दिया कि मैंने कोई खतल नहीं किया बेकसूर हूँ मैं नहीं मैंने एक नहीं चार चार खुन किया मैंने और ये बात ये भी जानता था अरे अदालत में आने से पहले इसने सब कुछ जान लिया था मुझसे इसे बालूम था कि मैंने किसे कब कहा और किस हाल में मारा है इसने मुझसे पूछा था कि गोली मैंने किती दूरी से चलाई थी और वो गोली सीने में लगी थी या सर में जिसका गला दबा कर मैंने मारा था उसके मुझसे खूड निकला था या नहीं उसकी आगे खुली थी या बंद ये सब सब ये जानता था कोच समझ में आ रहा है मैजेस्टर जेवन डोकरा साहिब कोच समझ में आ रहा है दस क्रोर पे लिए थे इसने मुझे बचाने के लिए चक्दीश कुराना कानून का हिमायत ही नहीं कानून के बजार में अपनी दुकान चलाता था मैंने कानून से बच्चने के लिए नहीं कानून की आखे खोलने के लिए अपना केसिस के हाथों में दिया था यह अदालत है इचसाफ होता है यहाँपर सच्चाई और जूट की पलक होती है यहाँपर आई यहां पर कुछ नहीं होता सिर्फ वहिश्कार होता है वहिश्कार कानुम का वहिश्कार हर अदालत में जगदीश खुराना जैसे लोग करते हैं वहिश्कार और हर अदालत में उचाई पर इनके जैसा ही एक आदमी बैठा होता है आइसे ही और पैटे होते हैं यह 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 सब तमाश्मिन लोग पूरा तमाशा मज़ा लेकर देखते हैं इनके लिए अधालत की कारवाई ओ यहां मधारी का खेल बस मज़ा ना चाहिए मज़ा क्यों आराया है ना मज़ा भुपार वो noises कोच समझ मेहना मेजिस्टर जवन डोगरा साहिब अर्य अगर तभाश है करना तो इतने बड़ी ताम जाम इतनी बड़ी जगा कि क्या सरूरत है अर मन करो यह सब कोच बंद करो यह दूकार फ्या दॉकर लंग अराब लेकन मेनेची सेभी मारा है वह सब इसके जैसे थे हराबी जैसे लोग नहीं हो सब कुछ समझ में आ रहा है MAJSTANT CHEYVAN DOGRAH SHAYED कुछ समझ में आ रहा है कुछ समझ में आ रहा है आपको MAJSTANT CHEYVAN DOGRAH SHAYED अदालत में अपने ही पक्ष के वकील को जान से मार देने की घटना ने सारे शहर को चौका दिया है। कल अदालत की कारवाई के दौरान मुल्जिम विशाल अगनियोत्री ने अपने ही वकील जग्दीश खुरान की हत्या कर दी। आप मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिये। विशाल खुद किसी से नहीं मिलना चाहता हमें अदर जाने दीजें वीशाल से कुछ बात करना चाहते हैं। विशाल किसी को कुछ नहीं बताना चाहता ना यह किसी से मिलना चाहता है आप लोग हर पक्ष पर गौर करने के बाद अपना फैसला सुनाएगी देखो विशा तुम क्या चाहते हो क्या नहीं चाहते हो बेशक यह तुम्हारी अपनी सोच है अपना फैसला है मगर तुम्हारा ये केस अब तुम्हारा जाती मसला नहीं रहा है इस शहर के हर आदमी की जुमाँ पर तुम्हारा ना है यहां तक की पुलिस डिपार्टमेंट की इमानदारी पर भी सवाल उठख़ा हुआ है मैं जानता हूँ तुमसे जो हुआ है वो एक तरह से गलत भी नहीं है यह हालात हमारे सिस्टिम नहीं तुम्हारे सामने खड़े कर दिये थे ठीक है तुमने चंद गलत लोगों को मारा है लेकिन विशाल से कहीं कोई बड़ा सुधार तो नहीं होने वाला है कुछ और लोग भी है सजा के हगदार जो कुरसियों पर अब भी चिपकर बैठे हुए है विशाल तुम्हारा ये केस कमीडी के सामने खुलने से लोगों को सच्चाई का पता चल जाएगा हमारे डिपार्टमेंट के जिन करप्ट ओफिसर्स ने तुम्हारे खिलाफ बुराईयों का साथ दिया है वो लोग एक्सपोज होने चाहिए उनके बारे में सबको पता लगना चाहिए विशाल सिस्टिम से जुड़ा हर आदमी बुरा नहीं है कुछ अच्छे और इमानदार लोग भी है उन्हीं की कोशिशों का ये नतीज़ा है कि आज भी आम लोगों का विश्वास हमने पुरी तरह से खोया नहीं है मैं और मेरे कई ओफिसर्स कमिटी के साथ को आपरेट कर रहे हैं और विशाल मैं चाहता हूँ कि तुम भी हमारा साथ दो ठीक है कमिटी जो मुझ से पूछना चाहती है मैं बता दूगा कानून का एक और निया तमाशा देखने को मिलेगा टीजीपी साहब लेकिन कमिटी को मिलने से पहले बापने घर जाना चाहूँ का कि और जब बता दो दोड़िया जाना चाहती है कि और दाना चूहँ के एक है कि खिर लुष के बता चाहती है कर दो कर दो मिस्टर विशाल अगनी होतरी डीजीपी साहब ने आपको हमारी इस कमेटी के बारे में काफी कुछ बता दिया होगा मैं और मेरे साथी कानून और विवस्था के कई जिम्मेदार महिक्मों के साथ जुड़े रहे हैं हमने कई संगीन अपरादों पर अपने फैसले भी सुनाए है वैसे जर्म के लिए तो कानून का एक ही नजरिया होता है अपराद क्या है और उसके लिए क्या सजा होनी चाहिए लेकिन तुम्हारा ये पहला केस है जिसके लिए कानून को अपने उसूलों से हट कर सोचना पड़ रहा है मिस्टर विशाल तुम्हारे मामले के वो पक्ष यो पुलिस ने अदालत के सामने रखे हैं जैसे के तुम्हारी चार्जशीट तुम्हारे हक में या तुम्हारे खिलाफ मिले सुबूत कवा सिर्फ उनी को मदने नजर रखकर इस कमेटी का किसी नतीजे पर पहुँचने का कोई रादा नहीं है ये कमेटी तुम्हारे मामले से जुड़े दूसरे पक्ष को भी देखना चाहती है और हमें यकीन है कि तुम पूरा से योग दोगी मिस्टर कृष्ण मूर्थी आप मिस्टर विशाल गतल जैसा जुर्म किसी के हाथों भी एक जुनून में होता है और ये गुना हो जाने के बाद पच्सावा होता है मिस्टर खुराना को मारने के बाद ऐसा कुछ आपको भी महसूस हुआ मिस्टर कृष्ण मूर्थी एक गुनेगार को सजा सुनाने के बाद आपको कैसा महसूस होता है जहर है मुझे सुकून मिलता है कि मैंने ऐक कori RNA की हफादत की है और एक अप्रादी को सजा सुना कर एक नेक काम किया है यह राइट मिस्टर कृष्ण मूर्ति एक काम करने के बाद सुकुन दाहर पश्टावा नहीं होता आई ये अबजेक्ट मिस्टर चेर्बेंट मिस्टर विशाय लगनी होतरी को अपने बातचीत करने के ढंक पर कंट्रोल होना चाहिए सच्चाई के एक लब से तिल मिल आउट है अबी तो मैंने अध्य शुरू ही नहीं किया आज यहां कानून का हर आदमी सच्चाई इमानदारी और मर्यादा को ताक में रखे जुबान पर इन लब्जों को लिए घुम रहा है अगर कानून कहीं कुछ होता तो मेरे नाम के साथ अपरादी नहीं जुड़ता करने के संसकार मुझे घर से नहीं मिले मेरे पिताजी एक स्कूल मास्टर थे पच्चों में अच्छे संसकार डालना उनका पेशा था अपनी तकलीबों को भूलकर दूसरों के लिए जिया करते थे वो मैं दिखाता हूँ दिखाता हूँ आप लोगों को यार्जिया यार्जिया उन्होंने अपने लिए निली की लोगों की तकलीबों को लेका सरकारी दफ्टरों में भटकते रहते थे वो कभी किसी की जमीन के लिए तो कभी किसी की बेटी की तहस के लिए तो कभी किसी गरीब की सिंदी के उलाज के लिए पढ़िए आप लोग पढ़िए पढ़िए in Ha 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 गंबक तो ये हुर हुर मत किया करो दाना डालने वाले पर कोई कुर रहता है क्या अरे हाँ हाँ जाटता हूं कि तुम लोग नाराज हो सोमवार को नहीं आया था पिछले आफ्टे अरे आराग से आराग से कबूतर उड़ रहे हैं देख नहीं रहा अरे मास्टर जी अपना सब काम वरोबा टाइम पर आप या आदा गंटा लेट हुए हैं लेकिन गोविंद आ आ अरे मास्टर जी अपनी स्पल्टन का डाइनी हाल कहीं और लेकर जाओ इन कबूतरों के चक्कर में रहे तो हमारा दो यहीं बजने वाला है एक बज़े डाक्टर चुगानी के पार चोपड़ा साब का कुट्ता लेकर जाना है इंजेक्शन लगवाने के लिए और फिर अपनी दवादारू का इंतिजाम सुभा सुभा चड़ा कर आयो हाँ अरे नहीं मास्टर जी यह तो रात का उतारा है अच्छा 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 रात की चड़ी उतारने के लिए सुभा चड़ाते हो और सुभा की उतरी शाम को चड़ाते हो अगर चड़ा कर ही रखना चाते हो तो उतारते क्यों हो गोवि साम की दारू का इंतिजाम हो गया ये लो ये मेर साब का लेटर है अब ये टाटा हॉस्पिटल में एड्मिट हो जाएगा पिना किसी खर्चे के मास्टर जी आपने जो हमारे लिए इतना कुछ किया है मैंने दो चार दिन भाग दौड की न कौन सा आस्मान उठा लिया मैंने कुछ नहीं किया मैंने जा जाके चाहे लिया मेरे लिया अच्छी सी पुलीस ने मूर्ती चोरो को पकड़ा मूर्ती बरामत की मंदर के पुजारे को ग्रिफतार किया कि शाल बाप ने पढ़ा यह दे मुझे अखबार ला मेरे पास दे वरना सुबह सुबह इनके हाथ लग गई ना तो सारा दे निसी अखबार के खबरे चलेंगी सुबह अच्छे बज़े के निकले हुए अभी तक घर नहीं आए इसे कान चुपाऊ मैं यहां नहीं यहां यहां तो ढून लेंगे यह यह जगे ठीक है हाँ काहा रह जाते हैं आप काहा रह गये थे यह भूल मंदिर में चड़ा देना पिशाल गया नहीं बाहर बैठा है चाई पी रहा है मिल गया निकल रहे हो भाई आप आप जी नाश्ता किया हां कर लिया हां जाते जाते बैंक से होते जाना मेरी पास्बुक कलेक्ट कर लेना जी अगली बार अपनी मा से कहना अखबार किसी अच्छी जगा चुपाया करे मूर्ति चोरी तुमने दी क्या नहीं मैंने ढूंड लिया हां लो बेटा घड़ी मंदिर में एक मूर्ति की चोरी अच्छा मामा चलता हूं पुजारी गिरफतार यह रही आपकी चाय रहे गाहित्री तुम भी अपनी चाय लेकर यहां जाओ ना आओ यहां बैठो थुड़ नहीं सुनूंगी तो घर का कामकाच कौन करेगा वैसे ब्यात सारा दिन इसी में जाएगा मंदिर पुजारी मूर्ति है ना इतने सारे काम पढ़े हैं मुझे आशकल वैसे भी दोड़ दूप नहीं होती अपना बच्चा कामकाच से लग गया है कमाने लग गया है अब हो जाएगा ब्या ब्या भी हो जाएगा आचा यह बताओ कैसी लड़की चाहिए तो मैं अपने बेटे के लिए कांता मेरा नाश्ता लगाया हो में साब वेरी गुड यह क्या है कुमारी शादी के लिए में साब मैंने कहा ना मुझे इस तरह से शादी नहीं करनी इतने बड़े बड़े आजमियों की तस्वीर मेरे कदमों में डाल दी अरे यह तो दोती में ही कुछ गया अरे बेटी यह तो अमेरिका से डॉक्टर बन के आया है अरे यही तो आपका पुराना स्टाइल है ऐडाडी पहले आप मुझे फोटोस दिखाएंगे फिर आप मुझे कैएगे ने से कोई पसंद करो और फिर आप हम दोनों के कुणलिया मे लाएंगे और पहर आप भी यह कहेंगे मुझे समाले और मैं उसकी आँखों में देखके कहूं यही तो है वो तू मुझे डुबाएगी अरे कहीं तू ऐसे आद तू भाद तू लड़के से मत अक्राना जो मुझे करोड़ पती से रोड़ बना दे अरे प्यार तो प्यार होता है डाडी कोई दिल को जचाए ना तो वो सही वक्त पर सही जगह सही लड़के से टक्राएगी आप लोग प्लांस की बिल्कुल केर नहीं करते अगर इस बार प्लांस को कुछ हो गया ना मैं किसी को छोड़ूँगी नहीं तक्राएगी यही तो सोचा था मैंने तक्राना गिरना फिर समलना फिर एक दुसरे की आखों में आखे डालके देखना यही तो है वो आई लव यू यार आई लव यू यह क्या हो रहा है हो गया कुछ हो गया हो गया क्या हो गया है बोलो डैड मैं अचानक मुणी मैंसे टक्राएग में गिरने लगी थी किनने मुझे इनोंने तुझे क्या समाल लिया समाल लिया हो गया समालना चोड़ो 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 हाथ चोड़ो चोड़ो औ चाल चाल तो मेरे साथ अरे तो नहीं तू चल सबसे पहले तेरी आखे टेस्ट करवाता हूं कम से कम तुझ जगा पे तो ठक रहे हैं चाल चाल जाने चांटा ताकी कीजिए जब अन होनी कोई होई दो दिल जब प्यार करें तो रोक सके न कोई कलियों से मुझे अपने दिल में उतार लगू मेरी तमना मेरा यार है मेरी पहबत मेरा प्यार है कैसे पताओं तुझको भला में मुझको तिरा इतदार है वोटों पे मेरे तेरी बात है अपना तो जन्नों का साथ है हम आयने छोड़ा सारा जमाना हाथों में तेरा हाथ प्लकों के साएं में रखो या दिल में तुछ को उतारो में मुझे अपने दिल में उतार ले तू हाँ जन्नत से आई कोई हूर है इश्क में मेरे तू तो जूर है बूले तुझे न एक फल मेरा दिल इसमें मेरा क्या खसor है दुनिया तेरे तरों की धूल है इश्क मेरे जुडे में तेरा पूल है तेरे लिले जो मुझे को मिला हो हर धर्द मुझे को कबूल है महरूगा जानन दिल जाना किस नाम से तुझ को पुकारू मैं अल्गों के साए में रखो या दिल में तुझ को उतारू मैं जो दिल खो तेरे बाजा ले उस नाम से मुझ को पुकार ले तू आखों किस नहरी गलियों से मुझे अपने दिल में उतार ले तू दिघ वजब हो चुछ दिर नह दो माजा सोब चाहा, दो ख। दो सिर जासे हम टी कर दो ख। के भाल सिर टो धर ऑनसी वारे 25 कि bullying इ Audi नहींदी अऔर कि fabulous कि वो हुथ ठहत एम हो घड़ान? लो दफसारए्टा एए झाल कर दी मालोle कर दी मालो झाल कर दो कर दो कर दो किया माफी मांग रहा छोड़ने से तो पुलिस क्या हवाले करना चाहिए तु जा कर रिक्षा लेकर आए जाना इसे ना करते हो तुम भाई बहुत भारी हाथ है मेरे बेटे का अधा बहुत भारी हाथ है शुरुवात मुझसे की थिया किसी और की बीजेब मारी थी पहले आप इससे शुरुवात की थी सब मतलब वो नहीं खराब हो गई अरे तो काम किया करना मस्दूरी कर बरतर मांच यह क्या चोरी करता है आँ सब कुछ भी काम करूँगा कुछ भी काम करूँगा सब कुछ भी काम करूँगा अब जाना भाग यहां से आँ जाजा ठीक है ठीक है अब भापजी कहां गया वो वो भाग गया अरे मैंने कोशिश की थी पकड़ने की मगर मुझसे ज्यादा ताकतवर था तो मैं क्या करता देखो भी अब शक्क्का तो कोई इलाज है नहीं अब अगर तुम्हारे अगा दिया उसे छोड़ दिया तो मैं क्या कर सकता हूं मैं तो यह कह रहा था कि अब इस किस्से को खतम करो और चाय पीलो ठंडी हो रही है इससा तो कब का खतम हो चुका है मैं तो ऐसी बात को ज़रा लंबा कीच रहा हूं ताइम पास कर रहा हूं क्यों विशाल लेखो ग भूर रहा है कि मैं इसने उसका मुह तोड़ दिया था हां तो फिर दवाई इलाज के लिए आपने उसे कुछ दिया कि नहीं पचास रुपए चाय ठंडी हो गई क्यों रहे आज तु मंदिर आना के लिए आना कानी क्यों कर रहा था माँ वो क्या है कि मैं जाना चुपकर ऐसे कामों के लिए भी बहान नहीं तेरे पास तुझे पता है एक आधिशी के दिन मैं ये पूजा अर्चना कभी नहीं छोड़ती और वैसे पूजा वरत उपवास मैं किसके लिए रखती हूं तेरे ही लिए ना मेरे लिए हां मैं तेरे लिए दुलहन मांगने आती हूं यहां पर अरे मां मैं यहां कौनसा अपने लिए कुछ मांगने आता हूं मैं भी तो तेरे लिए आता हूं अच्छा तु मेरे लिए क्या मांगने आता हूं मा, मैं भी तेरे लिए बहु मांगने आता हूँ पदमाश, बैसे हम दुनों के मनों कामना, पूरी कैसे होगी, तु तुगे चकर वकर चलाता ही नहीं, पेगा मा, बैसे मैंने चकर वकर चलाया एक लड़की से सच, पादमी थोड़ी बहुत आगे बढ़ गई है मगर वो है कौन, मा जल्द मिलाओंगा मा, बस टाइम आते ही टाइम, टाइम, मा मैंने फोन करना था, टाइम होगे, अब मैं क्या करूँ हाँ, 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 तुम मुझे दस बज़े फोन करने वाले थे न, ओके बाबा, सौरी प्रॉड, चलो कोई बात में, अब ठीक एक बज़े मैं तुम्हारा नैशनल रेस्टराउंट में इंतजार करूँगी, लंच साथ करेंगे नेहा, अकाउंस का काफी काम बाकी है, और पर कुछ बीडिंग्स भी है, और फिर आजकल तुम्हारे डैरी, मुझे पर कुछ ज्यादे ही नज़र रखते हैं मुझे कुछ नहीं पता, तुम्हें वहाँ एक बचे पहुचना है बस अच्छा बावत, तुम्हें ऑफिस में फोन करना, मैं कोई चकर चलाता हूँ अरे वहाँ, और अगर डैड ने हुम दोनों को फोन पे बात करते वे पकड़ लिया तो तुमने तो मुझे फसाने का पूरा प्रोग्राम मना रखा है डफ़र, तुपोन करेगी नेहा के नाम से नहीं, सीमा के नाम से और फिस सीमा के कोई प्राबलम होगी, जो सिर्फ मैं सॉल्फ कर सकता हूँ और उसके लिए मुझे छुटी चाहिए होगी, समझी? येस सर्म, मिस्टर अग्नियोत्री मैं आजकल देख रहा हूँ कि नेहा जो है, वो बहुत ही खुश नजर आ रही है उसकी चाल, ढाल, बैठना, उठना, साब बदल गई है एकदम से हमेशा गाने गुन-गुनाती रहती है, वो भी रोमेंटिक गाने मैं उसका किला हुआ चेहरा देखता हूँ, फिर अपनी कुन्ड़ी देखता हूँ शनी की महादशा जो बाकी है, ये सब उसी का प्रताब है मुझे तो लगता है कि उसका और विशाल का चक्कर बहुत ही आगे बढ़ गया है अरे, आज कल के लड़के-लड़कियों की बात ही छोड़िये और एक हमारा जमाना था कि शादी के बाद अपनी ही बीवी का हाथ पकड़ने में महिनों लग गए और आज का प्यार पकड़ धकल से चुछुरू होता है अरे, अरे, वो आ रहा है, वो आ रहा है क्या क्या, बहुत खुश नजर आ रहा है, वो विशाल सीटी बजाता हुआ रहा रहा है क्या कहाँ अरे तु तो तेरे कान कुरेद न बंकर नहीं तो बहरा हो जाएगा कुछ कहाँ को अरे, आप लोग परिशान लग रहे हैं कोई सिरियस मैटर है नहीं नहीं चलो मैं आप लोगों को खुश कर देता हूं पटेल एंसन से बहुत बड़ा कॉंट्रैक्ट मिला है अब हमारे पस गुजरात में चार और डिस्ट्रीपिटर्स बढ़ गए हैं यह उनके कॉंट्रैक्ट मैंने कहा था ना के यह का मैं एक हफते में कर दूँगा मै आप तू हर कम यॉ हो यू रफ्थार बकडी है मने रफ्थार बेंगा नबर नम्बर reasons आप तुम जाओ, अपने केबिन में जाओ हाँ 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 हलो हाँ, बोल निहा नहीं, जी मैं सीमा बोल रही हूँ किसकी माँ? सीमा, सीमा बोल रही हूँ सीमा? जी हाँ, जरा विशाल को बला देगे, बहुत अजिन काम है अच्छा बोल निहा रही है कह दिए, मैं सीमा बोल रही है बिशार, तुमारा फोन मेरा हाँ, थुमारा फोन खिलू अग हेलो मैं सीमा बोल रही हूँ बोल सीमा आ रही है Benaras Express से,केशन पहुच जाना लेने प्लीज आजाना हाँ जरूर Benaras Express न सुने पुरिश सभी के पांच बज़े हैं श्याम को पांच बजे नहीं जो मेरे दिल में छुपी है आहूं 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 जवानी में जो लग जाए जो पानी सीन बुझताए आहूं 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 जवानी में जो लग जाए जो पानी सीन बुझताए ताही आग मेरे दिल में लगी है आहुम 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 कहीं चैन हेना तो आराम है तुझी याद करना मेरा काम है जवा है सुबह तो हसी शाम है मेरे भी लबों पे तेरा नाम है यहा है वहा है न जाने कहा है न यादत चाहत कयारा यह क्या हो गया मैं कहां खो गया मैं मुझे इन अदाओं ने मारा नई त्यास मेरे दिल में दबी है यहा है वे सुबह रहनано यहा है अद्यास मेरे ताय को बें अकिली जवाने जवानी है क्या महबब दिना जिन्दगानी है क्या दिवारा नहीं तो दिवानी है क्या वफाओं के दिल कश कहानी है क्या सुनो जी पहो जी पताया जो मुझखो किसी और को ना बताना लिखा है पढ़ा है दिवानों ने मिलके जवा धरकनों का फसाना वही चाह मेरे दिल में बसी है सुबा पे जो नहीं आए जो आखों से कही जाए आहूं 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 जवानी में ज लग जाए जो पानी से न भुछ पाए वही आग मेरी दिल में लगी है आहां रुको आती हूं मैं आ रही हूं क्या हुआ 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 है पताई ना कुछ बोली हुआ क्या विशार बेजे क्या हुआ हुआ है पदाने कुछ थो हुआ है आपको हुआ है अब बढ़ती हुआ है अब बैठ जाए आप यह बेठ जाए है पूंग साफ लाता हा लाती हुआ क्या हुआ है अजया हुआ है कवर बाबुजा करल का कि के इस ट्रेंट से अचा ने कि परादा, उसके नीचे आकर काय अकट गए बाभुजी, आभी बस इत्ती सी बात के लिए आपने घर को सर पर उठा लिया काय अकट गई तो क्या हुआ? शहर में इस तरह के सेगरों हाथ से रोज होते हैं बाभुजी लो ये खालो बाद में कटे हुई देखी थी क्या? नहीं लोग बात कर रहे थे ट्रेन भी रुख गई थे एक तो था भी वहाँ अंधा गुप अंधेरे में जानवर तो क्या? इंसान को भी कहां कुछ सूचता है बस अब इस बात को दिमाग से निकाल दो काईतरी मैं जानता हूँ मेरी वज़ए से तुम लोगों को काफी परिशानी होती है अगर मैं क्या करूँ? मैं कोशिश करके भी दूसरे लोगों जैसा क्यों नहीं बन पाता? ट्रेन में और भी लोग थे कुछ लोगों ने तो उतर कर भी देखा कई किसी के चेरे पर कोई बदलाब नहीं उस वक्त उने देखकर मुझे ऐसा लगा शरीर को टुकडों में देखने के बाद भी इंसान का दिल नहीं पसीचता इतना निर्दई हो गया है इंसान नमस्ते राणव राणा साब ये लोग मलाड इस्ट आजाद पूर नगर जोपर पटी के रहवासी हैं और मैं सच्ची दान अंदग नी होतरी दाहनों करवाडी कांदी विली मास्टर जी आपसे पहले भी एक बार मुलाकात हो चुकी है आप ही की बस्ती में एक जलसे में कई ये आपके लिए क्या कर सकता हूँ राणा साब इनकी बस्ती के नजदीक लिंक रोड पर एक बस्टॉप है और इस बस्टॉप के पास ये शराब खाना है बस्ती की नौकरी पेशा लड़कियों को रात को आते वक्त काफी देर हो जाती है और उन्हें शराब खाने के पास से गुजरना पड़ता है और शराब खाने में बैठे गुंडे उनके साथ छेड़ खानी करते हैं कल तो एक गुंडे ने शराब के नशे में दो तिन की बेटी का हाथ पकड़ लिया था मेरा बेटा आ रहा है हाई डैड मेरी गाड़ी का क्या हुआ पच्छीस लाग फ्रुपे जमा करा करें आया हूँ जाते हुए डिलिवरी ले ले लेना टैंक्स डैड मास्टर जी क्या कह रहे थे आप मैं कह रहा था कि कल रात उस शराब खाने के गुंडे ने इनकी बेटी का हाथ पकड़ लिया बेटिया इनकी बेज़ज़त हो रही है और वकालत आप इनकी कर रहे हैं इन्हें क्या साम सूंग गया है राना साब यो लोग चाहते हैं कि वो शराब खना पहां से हटवा दीजिए उस नाके पर इन लोगों की इस्दत के साथ जो खिलवाड हो रहा है उसे आप बंद करवाईए बस मास्टर जी ऐसे मौमलों से निपटना शेहर की पुलिस का काम है आप अपनी फर्याद पुलिस स्टेशन लेकर जाहिए पुलिस स्टेशन में कोई सुनवाई नहीं होगी एक रिपोर्ट मैं खुद दर्ज करा चुका हूं करीब दो महीने पहले अब तक वो रिपोर्ट की नहीं फाइलों में गुम हो गई होगी तब तो आपको ये शिकायत पुलिस के किसी बड़े अधिकारी से करनी चाहिए आप अच्छी तरह जानते हैं कि कोई भी अधिकारी इस मामले में हाथ नहीं डालेगा क्योंकि ये शराब खाना गोपाल अन्ना का है और गोपाल अन्ना के सर पर आपका हाथ है उचा मत बोलिये मास्ट जी ये जस्पाल राना की डियोडी है इस डियोडी के पास से गुजरने वालों की धड़कने कुछ बल के लिए शान्त हो जाती है रहते आप गांधी विली में हैं और समस्या मलाड के लोगों की लेकर आए ने नहीं क्या आप इनके आपके होसले की तो दाद देनी पड़ेगी ये जानते हुए भी के गुपाल अन्ना मेरा आद्मी है आपने उसके खिलाफ बारा आद्मी लागर मेरे ही डियोडी पर खड़े कर दिये राना साहब आज बारा खड़े है कल दो सुख खड़े होंगे दो हजार खड़े होंगे अब जात्यों की शिकार लोग ख़रों में दुबक कर बैठे नहीं रहेंगे इनसाफ के लिए आवाज उठाने का होसला जाग गया उनमें अब होसला जाग गया है या खत्मो गया है जड़ा मुड़कर देखिए आपके सिपाईयों ने तो मैदान छोड़ दिया इस उम्र में इतना जोश अच्छा नहीं मास्टर जी जहर के लोगों की मुश्किले तक्ये की नीचर रखकर सो गए तो नीन नहीं आएगी उड़ापे में भरपूर नीन सोना जहत के लिए अच्छा होता है पंटेश्वर जी ये मास्टर के साथ जो लोग आए थे इनके नाम पता करो जी और ये काला चौक वाली जमीन के बारे में अखबारों में बहुत उल्टा सुल्टा लिखा जा रहा है इन अखबारों से जोड़े पत्रकारों को मेरे आफिस में बुलाओ मैं उनसे बात करना चाहता हूँ जी और ये सूरत क्या लटकाई हुए हो तुम क्या परेशानी है तुमारी मेरी परेशानी है चिठ्थी है जी भॉल पूर से आई है जी बड़े भाईया की है जी क्या है राना साब कभी कभी छोटा होना भी कितना नुक्सान दे हो सकता है इसका पता तब चलता है जब कोई बड़ा अपने बड़े होने का नाजाइस फाइदा उठा रहा हो अब देखिए जी बड़े भाईया ने तो चिठी में लिख दिया जी लेकिन ये नहीं सोचा कि इससे मुझे कितनी परेशानी हो सकती है अरे पर लिखा गया है इसमें राणा साफ बटवारे के समय धाई भीगा जमीन हम दोनों ही भाईयों के हाथ में आई थी जी लेकिन अब बड़े भाईया चाहते ही कि उसे बेज दिया जाए जी अब मेरी तो समझ में ही नहीं आा रहां कि मैं इस च्ट्ठी का जवाब क्या जी यह जी लगा रखी है तुमने की इस चिछे इस तुम्हारे यह रिखी तक पचास लाख रुपए की वसूली चाहिए इलेक्शन के लिए दो क्रोड रुपए चंदा देने की हामी भरी है मैंने इसके लिए अगर एक दो को निप्टाना भी पे तो चुखना मत जी जाकिर और शंकर की कल रहाई है उन्हें भी अपने साथ लगा रो मैंने तुमसे कहा था ना कि ये काम किसी भी हालत में रुकना नहीं चाहिए क्या उस चुखानी को पता नहीं कि ये बिल्डिंगे जस्पाल राना की बन रही है उस साले चुखानी को उठाकर आजरात को मेरे फार्माउस पर लेगे आओ कि राना साथ तुम्हारी वकील से बात नहीं होई क्या ये कोल्ट में से एक कागज निकालने के लिए इतना वक्त क्यों लग रहा है काली ना चौक की ये जमीन हमारे आज से नहीं जानी चाहिए बंटेश्वर जी पूरे बीस क्रोड रुपे का खेल है ये साथ तारीकों कोट का फैसला हो जाएगा जी वो जमीन आप ही की है जी लेकिन राना साथ मेरी ये जो धाईबी के जमीन की बात है उसका मैं क्या जव पुलिस में भी रिपोर्ट लिखवाई मगर कोई फायदा नहीं तुम्हारे पिता जी का नाम क्या है जगदीश रस्तोगी कलबदेव में हमारी दागिने की दुकान है गुद्वार की रात को मेरे पिता जी दुकान बंद करके घर के लिए निकले मगर घर नहीं पहुंचे और पुलिसी स्टेशन में भी हमारी कोई नहीं सुनता अगर आप कमिशनर साब से बात करके क्यों हो वे कामले साब ये क्या हो रहा है इस शेहर में चक्दीश रस्तोगी को तलाशने के लिए क्या कर रहे है तुमारी पुलिस ये मामला मेरी नौलेज में नहीं है राना साब मेरे खायल से ये केस जोन त्री के किसी आफिसर के पास होगा मैं आज ही फाइल मंगा के देख लेता हूँ आपके फाइल देखने से इनकी तसलिए नहीं होगी आदमी को तलाशिये जरा सोचिए उस घर की क्या हालत होगी जिसका मालिक तिन दिन से घर नहीं पहुँचा मैं अभी देखता हूँ ओके तुम घर जाओ अब वेसी पी साब खुद इस केस को देखेंगे तुमारे पिता जी जहां भी होंगे पुलीस उने जरूर ढूम नकालेगी जी शुक्रिया राना साब प्राबलम काफी बढ़ गई है आप इसके बाप को छोड़ दे तो अच्छा होगा अब तो मीडिया वालों ने भी ये किस्सा उच्छना शुरू कर दिया है कल आपको भी प्राबलम हो सकती है राना साब रस्तोगी की लाश मिलने के बाद सब ठंडा हो जाएगा मौत के बाद उसकी खुली आँखे देखकर शहर के लोगों के मूँ खुद बखुद बंद हो जाएंगे नहीं राना साब मेरे खाल से इस वक रस्तोगी को मरना आपके लिए रस्तोगी को मरना तो पड़ेगा ही पैसे की बहुत गर्मी हो गई है उसमें वो अपनी चातवालों में मेरे खिलाफ सहर भर रहा था पंडेश्वर हाजी आगेश को फोन लगाओ जी रस्तोगी मेरे डैर नहीं चाहता के तुजन्दा रहे कहां जा रही हो बेटी कॉलेज डैड कॉलेज मैं देख रहा हूं कि आज कल पढ़ाई लिखाय में तुम्हारी दिल्चस्पी कुछ ज़्यादा ही बढ़ती जा रही है लेकिन बेटि आज संडे मज मस्ती हैं दाध अगलत समझ paat समझ रहा हूं तुम्हारी और विशार की प्रेम कहानी जी सरफ तार से बढ़ रहे हैं सब जांता हूं मैं लेकिन एक बात कान खोल कर सुन्दो मैं मेरी कमपनीर मुलाजिम को अपना दामात नहींork severe ad तू कुछ जानती है तू कुछ नहीं जानती है आ देख देख कौन है यह यह तेरे परदादा हुकम चंद राजा भीम राओ के एकलोते वनिशज बहुत बड़ी रियासित थी इनकी पचास गाओं की पट्टेदारी थी दो हाती और पांसो घोड़े हमेशा साथ में चला करते और यह देख यह तेरे दादा रगुपती राओ पट्टेदारी और रियासित छीन जाने के बाद इनके पास क्या बचा दो हाती और कुछ घोड़े उन्हें सरकस वालों को बेचकर दिन रात की रोठी पानी का इंतिजाम करा और यह देख यह तेरा बाप खड़ा है तेरे स सामने कुछ नहीं था मेरे पास जब मैं इस शहर में आया बड़ी महनत की कुलीगीरी की दिन रात कुलीगीरी की तब मैं कुली से सेड़ बन पाया हूं मैं नहीं चाहता कि कोई चुच्चा सा लड़का तुझे प्यार के चक्कर में फसा कर मेरी जाइदात का मालिक बन और विशाल उसका तुमें सर काड़ दूंगा उसके लगाट अधी नाथ यह क्या हो रहा है एक मासुम अबला के साथ इतनी सक्की क्यों दिखा रहे हो ठीक कर रहा हूं मैं यह मुझे बहुत पहले कर लेना चाहिए था मेरे लाड़ प्यार ने इसको बिगाड के लग दिया अरे आपके लाड़ प्यार ने जिसे बिगाड़ा है वो तो गाड़ी लेकर हो गई है आपने निहां बेटिया की जगा कांता भाई को कमरे में बन कर दिया है क्या कह रहे हो तुम अरे हाथ कंगन को आर्सी क्या और पड़े लिखे को फार्सी क्या खुदी खोल कर देख लीजिए ने भारा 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 यह क्या नोटंगी करिये मेरे साथ मैं तुम्हारा हाथ पकड़ के घशीर के उपर ना रहा हूं तुम बोलने सकती अगो भाया पाई कैसे बोलती तीन सा पहली बार अरे गिरी बाबू यह तुमको क्या हो रहा है अरे गिरी बाबू नेहा की शादी के साथ साथ आपकी शादी का भी महुरत निकलवा दू बदरी याद रख मैं निया को छोड़ूंगा नहीं अरे आप कुछ नहीं हो सकता है वो दोनों तो नाच रहे होंगे गा तिरक रहे होंगे तिरक रहे होंगे है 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 तक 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 बोले थेवा आसा शोले संसना और अवालिय अरेच आइक ही भाताइक हुआरट पुक्राट तूने अपने दीवाने पर ऐसा जादू डाला होशगवा के मस्ती में जूमे तेरा मतवाला तूने अपने दीवाने पर ऐसा जादू डाला होशगवा के मस्ती में जूमे तेरा मतवाला मैंने बेता अपने आपको तिरा सार संभाला देखा जा कि जो कोटों दे दिया दिस जोबने दाप डाला पाते प्यार भरी सौधात जियरा धक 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 बोले उस या माल दूखी बात धियरा धक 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 बोले मैं जो आखे पंद करूँ मेरे सपनों में तू आए सपनों में आखे मुझे को कैसे कैसे तड़ पाए हाए हूँ मैं जो आखे पंद करूँ मेरे सपनों में तू आए सपनों में आखे मुझे को कैसे कैसे तड़ पाए जीने ना देखी मुझे को मेरी जान तेरी एंगराई आपों सही न झाए मुझ से एक फल के जिदाई पतव कमाले तूले बेडिक, कुले बेड़ी तुले? क्यों चिलारी जिफाली निफ您ारी कि ने कूनारी? ह तूले जितो लेक2 और कि कहा रह जाते हो फिकर हो जाती है मुझे कितना वक्त हो गया है खाना कब से लगा कर बैठी हूं चलो चलो बैठो पहले खाना खालो आज अब कुछ बुरिया ना अज ही बहुत बड़ा अनर्त मैंने अपने आखों से देखा है कैसे हैवानियत कनंगान आज मेरी आखों के सामने चल रहा था कि अधर भटी वही आखों से वह सब देख रहा था एक तमाशा मोट भीचे हुए थे मेरे गिगगी बंद गई थी मेरी क्यों ऐसा क्या देखा आपने पीचों बीच एक खुली सड़क पर कुछ गुंडे एक लड़की को पुलीस जीप में ले जा रहे थे और मैंने देखा उन गुंडों में जस्पाल राना का लड़का नागेश भी था एक नेता और समाज सिवक का धिंडोरा पीटने वाला जस्पाल राना आज इतनी बड़ी पावर बन बैठा है कि उसका बेटा सारे आम सड़क पर इतना घिनोना अपरात करता है और पुलीस भी उसके साथ मिली हुई है साट साल का ये बूड़ा इसने अपनी आखों के सामने गुलामी की गाली स्याही को मिठते हुए देखा है इस हाथ से को बेबस और लाचार की तरह देख रहा था मेरे जी में आया कि मैं पुलीस को जाकर रिपोर्ट करूँ लेकिन बाद में ख्याल भूरा कि पुलिस भी तो इस घिंणॉने अपर आद में उनके साथ मिली हुई यह नहींनि किसी से कुछ आने की जुरूरत नहीं है और आपने कुछ नहीं देखा काहीतरी आप आज मेरी बात माननीजे मैंने आज तक आपको किसी बात के लिए नहीं रोका लेकिन इस बात को आपको दबाना ही है हमें नहीं उलजना ऐसे लोगों के साथ आपको मेरी सोगंद आपने कुछ नहीं देखा बस चलो बोड़ी उठाओ यह देखू सालुके की लड़की की खबर अकबार में छपी है पुलिस अपनी कारवाई कर रही है अरे क्या कर सकती है पुलिस जिन गुंडों के इतने बड़े होसले कि एक लड़की को उठा कर उसकी इज़्जत दूटकर उसे मार कर गाड़ी के नीचे डाल दें यह काम कोई चोटे मूटे गुंडों का नहीं है ऐसे गुंडों पर तो पुलिस की हाथ नहीं डालती है बाबजी क्या बात है आज सुबाब जल्दी घर से निकला है पूचा तक नहीं की पूचा नहीं की है हाँ वो भूल गया अच्छा अभी तो आप घर जाईए माने बलाएं आपको मास्टर जी मास्टर जी के चल बेटा जल्दी से पैर चू मास्टर जी के आशिरवाद लेन का खुश करो आज से इसका इंत्यान है आशिरवाद तो माबाप का ही सब कुछ होता है जीते आपकी ही क्रिपास इसकी पढ़ाई चल रही बासर जी आप कोशिश ना करते तो मुझे नौकरी भी ना मिलती अच्छा हुआ आपके दर्शन हो गए अब ये जरूर पास हो जाएगा अच्छा चलता हूँ आप सब जानते हैं कि श्री राणा जन का लियान के लिए कई बड़े काम कर चुके हैं आज भी समाज और देश के हित में इनके प्रियास जारी हैं अब मैं श्री राणा से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने विचार इनके सामने रखकर मीटिंग की शरुआत करें बिगरते हुए हालात गुंडों का आतंक दहशत और डर में जीने वाला एक आम आदमी ऐसी ही कुछ तस्वीर है इस शेहर की यहां पुलिस और प्रशासन के साथ जुड़े हुए कुछ लोग मौजूद हैं लेकिन मुझे ये कहते हुए जरा भी संकोच नहीं हो रहा है कि इस शेहर की हालत दिन बदिन बत्तर होती जा रही है इस शेहर में हर इनसान अपने घर रोजी रोटी की जगा सड़क कहीं पर भी अपने आपको सुरक्षित महसूस नहीं कर रहा है गुंडा गर्दी का तो ये आलम है कि वो कहीं भी किसी भी जगा खुले आम अपना खेल खेल रहे हैं अब गुंडे किसी को धमकाकर रकम वसूल नहीं करते हैं मार कर उनसे चीन लेते हैं शेहर से गुंडा ताज्टों को मिटाने के लिए पुलिस के हर नौ जवान को आज कमर कसनी होगी आलियां मत बजाई हैं मत बजाईए तालियां मत बजाई आचे लोगों की बाते सुनकर तालियां मत बजाईए आंके खोलिए और समझे छोड़ो मुझे पब्लिक का आदमी हूं पब्लिक पिटिंग है ना ये छोड़ो अरे सुनो छोड़ दो ये नहीं आईए मस्टर जी आईए आप इदर आकर बोलिया आपको कुछ कहना है ना स्टेज पर आकर बोलिये कहना चाहता हूं कि मैं पुतलों की भीड से अलग हूँ ये जो रखे हुए आपने यहां पर राना साब शहर के बिगड़ते वे हालात पर अफसोस जता रहे हैं मस्टर जी माइक पर बात कीजिए राना साब यहां मंच पर खड़े होकर शहर के बिगड़ते वे हालात पर अफसोस जता रहे हैं पुलिस को मश्वरा दे रहे हैं कि गुंडा ताक्तों को काबू में कैसे रखा जा सके यहां उचाई पर खड़े होकर एक समाज सेवी का मखोटा ओड़कर वहवाई लूट रहे हैं अरे किन गुंडों को मिठाने की बात कर रहे हैं राना साब जैर्ट के सबसे बड़े गुंडे तो आप यह देखे यह देखे और बाकी के गुंडों को अपनी छतर चाह में ले रखा है और पुलिस दे भी उन गुंडों को और आपको खुली छूट दे रखी है आपकी तागत और आपकी पहुंच के आगे घुटने टेक दी है पुलिस दे भाई पुलिस की जुबान पर हमेशा एक ही शिकायत होती है कि शहर का कोई आदमी किसी गुंडे के खिलाफ किसी पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज नहीं करता किसी कतल या लूट मार का कोई चश्मदीद गवा नहीं होता तो आज आप सब के सामने मैं मैं मास्तर सच्चिताना नगनी होतरी पुलिस को एक चश्मदीद गवा दे रहा हूं कर रात माहिम स्टेशन के पास रेलवेट रैक पर पुलिस ने एक लड़की की लाश बरामत की लड़की का नाम था भारती सालू के उस लड़की को कुछ गुंडे वर्ली नाकी से उठा कर लाए थे और उन गुंडों में राना साब का बेठा नागेश भी था मैंने खुद अपनी आखों से नागेश को उस लड़की को उठाते देखा था तो मैं उस घटना का चश्मिद गवाह हूं अब बताइए पुलिस बढ़ाएगी इस कारवाई को आगे बोलिए कमिश्टे साहब बोलिए जवाब दीजे अरे आपका जवाब देंगे आपकी पुलिस तो खुद उन गुंडों के साथ अब इस गवाह को बैसा की बना कर दो चार कदम चल सकेगी आपकी पुलिस अब आये जवाब दीजे अरे बताइए पब्लिक विटिंग है बताइए जवाब दीजे इने कुछ भी करने से पहले सोचते विचारते होके नहीं एक जोपर पटी की लड़की उठाली अरे कुछ तो स्टेंडर की बात किया करो ठीक है तुम जैसे लड़कों से यह सब हो जाता है यह भी ठीक है कि तुमने उसे मार डाला लेकिन ये ठीक नहीं हुआ कि उसकी लाश मिली रेल की पट्रडी पर डालने के बजाए उसे किसी तेटर में नहीं फेंक सकते थे इडियोट ठीक है जो कुछ हुआ है उसे बूल जाओ मैंने कामले से बात कर ली है वो सब कुछ संभाल लेगा आएंदा के लिए जरह ख्याल रखा करो पंडेश्वर जी वो प्लॉट का काम ठीक से चल रहा है न कौन से प्लॉट का जी अरे वही राना कॉंप्लेक्स वाला हाँ वो वो बिल्कुल ठीक चल रहा है जी कल कमिशनर साब के साथ मीटिंग के बाद मेरी कौन-कौन सी अपउइंट्मेंट्मेंट्स है कल सुबा 11 बजे आपको गाधी बेमुरियल स्कूल जाना है जी वो स्वतरता दिवस के जलसे में मिठाई खाने से जो बच्चे मर गए थे ना उन्हें बधाई देनी है जी और शाम को रॉयल क्लब के फंक्चन में डॉक्टर पटेल को उनकी मेडिकल सिवाओं के लिए श्रधान जिली देनी है जी क्या उल्टा सुल्टा पक रहे हो जी जी माफ कीजे राना साब मैं उल्टा सिधा बोल गया दरसल मैं बहुत परेशान हूं जी अब आप से क्या छुपा हूं धौल पूर से बड़े भीया की फिर से चिट्थी आई है जी वो मेरी धाई भीगा जमीन के बारे में पूछा इसे अपनी जेब में रखो ताहित्री विशाल अहाँ देखो देखो अरे घूर क्यों रहे हो अब मैं 740 उपे पेंशन पाने वाला मामूली अध्यापक नहीं हूँ और भी कुछ हूँ कौन कहता है कि सच्चाई के साथ देने वाले लोग अब नहीं रहे सच्चाई के साथ उठीवे आवाज के मायने आज भी हैं ये देखो देखो ये आज के पेपर में सब कुछ कर दिया बाबु जी मैं यह कह रहा कि आपने कुछ गलत किया और लोग नागेश की गिरिफतारी की मांग लेकर सड़कों पर उतराएंगे और पुलिस को जख्त मारकर नागेश को गिरिफतार करना पड़ेगा बाबु जी आप समझ नहीं रहें हैं तुम इतना बड़ा हो कि मुझे समझाने लगा तुम समझाओ इसे मिशाल जो होना था वो तो हो गया अब इसे सम्हालना कैसे है वो सोचो कम इसकम तुम दुन आपसे तुम मेरी फिकर छोड़ो जो होगा देखा जाएगा मैं उन परेशाने से खुद लड़ लूगा जिनकी शुरॉत मैंने की है उस से अंजाम तक पहुचाना मेरा काम है बस मेरा मुझे समझाने चले उस दिन देखना जब पबलीक सडकों पर उतर आएगी हां करें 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 प्राणा साब आप जड़ा मेरी परेशानी तो समझे आज वो मास्टर अकेला नहीं है उसके साथ पचास हजार लोग और उतर आये हैं सडकों पर जुलूस निकल रहा है पुलीस डिपार्टमेंट के नाम का जुलूस निकल रहा है अब तो स्टुडेंट से भी तोड़ फोर्ट शुलू कर दी है कल उन लोगों ने पुलीस की भी कुछ गाड़िया जला दी पता है आपको अगर इसी तरह से चलता रहा तो मेरी तो नौकरी गए हाथ से कामले साथ आप उससे चाहते क्या है देखिए राना साथ इस बात पर मैंने बहुत सोचा है अगर हाला तीसी तरह से बिगड़ते रहे तो मेरे साथ साथ आपको भी काफी नुकसान होगा इस साथ आपको रोकने का सिर्फ एक ही रास्ता है मुझे मुझे नागेश को गिरफ़तार करना होगा कामले राना साथ आप एरी बात तो सुनिये नागेश पुलिस की हरासत में ज्यादा दिन नहीं रहेगा इत्मिनान रखिए देखे नागेश का केज़ तो प्रदान साभी लड़ेंगे ना और कोट में नागेश पर लगी चार्श चीर को तोड़ने में कितना वक्त लगेगा मुझे मैं खुद कोट में नागेश के खिलाफ कोई भी सबुत या कोई भी गवा खड़ा नहीं होने दूँगा परोसा रखिये मुझे पर लेकिन ये सब मैं तब कर पाऊंगा जब मैं कुरसी पे रहूंगा राना साथ मतलब ये के नागेश को पुलिस कुट्टे की तरह खसीटी हुई पुलिस टेशन ले जाएगी और कल की अख़बारों में हेडलाइन्स होंगी समाज सेवी जस्पाल राना का बेटा बलादकार के चुर्म में गिरिफतार ठीक है मैं कोट में पैरवी के लिए परधान को खड़ा भी कर दूँगा और नागेश छूट भी जाएगा मगर इस पूरी महाँ भारत के बास वो रामाएन जो मैंने रची है उसका क्या होगा 25 साल की मेहनत के बाद मैंने जो अपने नाम की एक पहचान बनाई है उसका क्या होगा एक लास्ता है काम ले पराम खोर बड़ी जवानी चरिये तेरे अंदर यह क्या कर रहा है अब इतना बड़ा पाप पर्चे हो तुझे शरम नी आई आप अज़ा काम ले मैं तुझे जंदा नहीं छोड़ूगा निकल जाए आज़े इतना बड़ा पाप तुने क्या कैसे तुने क्या समझा नहीं तुझे पचानेगा प्लीज क्या कर रहा है हमारे हाँ औरत का तरजा देवी के समान होता है तुझे पुझा जाता है उसे और तुने उसे बाजारू समझ लिया प्लू के पच्टे क्रपूद प्राम लादे मैं साब मैं साब लोगों के मिस्टे आजा काम ले मैं इसे छोड़ू मैं आज मर गया तू इतना नीज काम लेके तुना ने बाद पर मूबर ना रखी है जमाज देश मेरे लिया उलाद पर करें इसकी चान में बागते होगा मैं तेरी हट्टी पसली तोंके रखूगा तेरे जैसे मुझरिम को तो कामून के हवाले मैं करेंगा यह नहीं। रिस्पेक्टर साव यह रहा आप leスप्रादी बलातकार जैसा कहिनाओना चुर्म किया है इसने सब्सक्रादी के साथ ऊख गढार जाता है बू़ जाए कि यह जस्भाना का बेटा है मेरा बेटा हो ही नहीं सकता यह ये मेरा बेटा होई नहीं सकता राना साहब, लोग तो अपनी पोजिशन के प्रभाव से अपने सगे संबन्द्यों की हिपाज़त करते हैं मगर आपने तो अपने बेटे को कानूं के हवाले कर दिया ज़रूरी था ऐसा करना राना साब, आपने अपने सगे बेटे को सलाकों के पीछे खड़ा करके बहुत बड़ा काम किया है बड़ा काम मत कहिए, मैंने कोई बड़ा काम नहीं किया है मैंने तो एक अच्छे नागरिक के तरह अपना फर्ज निभाया है मेरे बेटे नागिश के उपर उंगली उठी के वो गुनेगार है तो मैंने उसे खुद बखुद पुलिस के हवाले कर दिया मैं तो चाहता हूँ कि ये मिसाल बने उन लड़कों के लिए जो अपने बापों की पुजिशन की वज़ा से कोई भी गुना आसानी से कर बैठते हैं और बड़ा काम मैंने नहीं बड़ा काम तो किया है मास्टर सच्चेदानंद अगने होतरी ने जिसने निडर होकर इस गुना के खिलाफ अपने आवाज उठाई मेरी फोटो मत लीजिए प्लीज मेरी फोटो मत लीजिए अगर आपको फोटो लेनी है तो मास्टर जी की फोटो लीजिए और अपने अख़बारों में छापिए सचाई पसंद इस मास्टर की तस्वीर घर घर पहुँचनी चाहिए राणा साब नागेश को पुलिस के हवाले करने के बाद आपके मन में कहीं मैंने जो कुछ किया है अपनी इमानदारी से किया है और अब मैं चाहता हूँ कि पुलिस डिपार्टमेंट भी अपना काम पूरी इमानदारी से करें पास्तुजी घर पर हैं आप लोग घबराइए नहीं घबराइए नहीं अब उन्हें उठाने नहीं आया है कुछ पेपर्स पर उनके साइन चाहिए मैं पास्तुजी को बुलाईए आप लोग इतनी रात को इस तरह रात को आकर आपको तकलीफ तो दीपर क्या करें ड्यूटी ऐसी है अरे आप खड़े क्यों है बैठी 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 ना पास्तुजी उस लड़की के केस पे कानूनी कारे वही अब शुरू हो गई है नाय देख रहा हूं वो केस आपने जो स्टेट्मेंट दिया था उसी के बिना पर पुलीस अप कोर्ट में केस फाइल करेगी आपके सिगनेचर की ज़रूरत है जी बता ये खाँ साइन करना है एक बार फिर सोच लीजे मास्तुजी ये केस बलाचकार और हत्या का है आपके साइन करने का मतलब है आपका नाम इस केस के चश्मदीद गवा के रूप में दर्च हो जाना हो सकता है हदालत की कारवाई वहां तक पहुंचे कि नागेश को सजा हो जाए लेकिन ये सब इतना असन नहीं होगा क्योंकि नागेश जस्पाल राना का बेटा है जिसके हाथ में पावर है और जिसकी पाँच बहुत बड़ी है और मास्तुजी मैंने तर इसे कई केसिस दे सब्सक्राइब करती है कि एक स्टेज पर आकर वो अपना हाथ वापस खीचना चाहते हैं और पुलिस के मजबुरी होती है उनको पकड़ कर रखने की मैं तो शिर्फ अपना तजूरभा बयान कर रहा हूं एक मिनट आप अपना तजूरभा बयान कर रहें हैं मुझे डरा रहें मैंने जो सच देखा वही बोला है और जो बोला उसी पर अठल हूँ पताए कहां साइन करना है पताए नहीं रुक जाहिए आप साइन मत कीजिए पता नहीं मेरा मन कहता है हम बहुत बड़ी परिशाने में फच जाएंगे फटल नीचे कर यहां के एंकॉटर के लिए आये क्या पुली चल गई तो आदमी अमर जाएगा इडियाट बाफ कीजिए है फ्लीज नहीं आप साइन मत कीजिए मेरा मन बहुत घबरा रहा है गायतरी डरने की कोई बात नहीं है हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड सकता तर्मा उन्हें चाहिए जिन्होंने गुना किया है मैं समझती हूँ आपकी बात प्लीज साइन मत कीजिए फिशाल कर लेगा मुझे साइन करने से रोक देगा क्या फिर भी आप मेरी बात मत करो गयतरी तो नहीं आपने रास्ते से पीच्छे अटने वाला नहीं और तुम बजाए मुझे कुछ कहने के अपनी माँ को समझाओ और तुमारी मा के आस्वों के लाब़े और कुछ है कि नहीं ऐस नाम के लिए कोई इस्दिगी में ठोफो के लिए तुम मेंपर इस्दिधीनी end प्रूब प्रूप और जो खो जो जो जाए इस दो जाल मां तु ज़दबाजी मत करना अगर पसंद नहीं तो अगले सब्वार दूसरी नहीं नहीं यही तो है वो ऐसे ही सोचीती मैंने पेटा क्या ना में तुम्हारा नहां जोर से बॉल नहां बिल्कुल सही है जो एक बार देखें नहारता है रह जाए अब यह कहेगा तभी तो प सित्मार बें तो ऊदब को पता है स्लुक्त करने बिल्कुल सारे है सित्मार do तक यह कहाँ सित्मार 2 सित्मार किया दुद आपके देखो जी देखो दिल मेरा धड़के देखो जी देखो दिल मेरा धड़के शोला सा कोई सांसों में भड़के नीन चुराए हो शुराए इसकी आदाएं बड़ी हाद पंजाबी कुड़ी मर जटके पंजाबी कुड़ी मर जटके देखो जी देखो कैसे अकड़के आते करे मेरी बाहे पकड़के देखो जी देखो कैसे अकड़के आते करे मेरी बाहे पकड़के उसकी सदाएं नेला लड़ाएं छेरें मुझे दिखतें के कंजाबी मुंडा मारे चल्डिके दाथों के नीचे मुली दबाके दिवा न करते ये मुस्कुराके मेरी अजाबी क्यूत ऐसे मरता मेरे लिए क्या आहे है भरता काल गुलाबी, जाल शराबी देखू इसे तो अखभत की पंजाबी उंडा मारे चट के पंजाबी निभा मारे चत के वाज़ साथ किर दूला मिला कि दलिए झामिमन कि युभ झाला सब्सक्ति कि या हुँ 30 1 कि वुप कि वुप कि भुप झाय का तः तपया हाथ लगाना दिल पर जानी अमलादा समझना वै हुँ सयानी में चिके जैसी हुदी ये बोले ऐसे चले जैसे अपना किन डोले पाप बड़ा है पीछे पड़ा है पाने कजने सबले पंजाबी बुंडा मारे चटके देखो जी देखो दिल मेरा धड़के शुलासा कोई सासों में भड़के देखो जी देखो कैसे अकरके पाप करे मेरी पाहे पतरके नील चुराए, ओ शुडाए, छेरें मुझे कि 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 पंजाबी कुड़ी मारे चतिके देखो मा, विशाल अभी तक नहीं आया, किसी को बेज़ा भी हो से पुलाने, वो आता ही होगा, लो थोड़ा सा पानी पूल, नहीं नहीं, ठीक है, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं बिल्कुल छीक हूँ, खबराओ नहीं, विशाल आते ही पुल स्टेशन जाए, अरे मगर ख मिशाल तेरी बापजी को पुलिस ले गई, मैं सब जानता हूँ मा, बेचे, वो देर दिन से भूके, उन्होंने गवाई क्या दे दी, अपनी जानी बस मुसीवत में डाली है, तो फिकर मत कर मा, मैं बापजी को भी लेकर आता हूँ, अच्छा, जल्दी जा, जल्दी जा, इंस्पेक्टर, मास्टर, ये हमने सब तुमारे हक के लिए रखा है, हो सकता है किसी तारिक तुम बिमार पर जाओ, तुमारी शेहत अच्छी ना रहे, तो, आप मुझ से हमदर्दी मजद आ ये, अपनी कारवाई पर ध्यान दीजे, इन पेपर्स को दुबारा तयार करोए तब में इन पर साइंट करूँगा, अब जी आप ठीक है, आप लोगों का, ऐसे कैसे मेरे फादर को यहां ले आए, हम आपनी ड्यूटी कर रहे हैं, ड्यूटी कर रहे हैं, एक कवा के घर में पुलीस किसी भी वग घुच जाएगी, उसे उठा कर ले आएगी, और ये लंग डालने के पहले समझना चाहिए था ना, अरे ये तो गुद्धा है, इसका दिमाग बरोबर नहीं है, इस्पेक्चर, उची आवाज में बात नहीं करने का इधर, तुम ही से तुझे बात करने की, क्या यह तरीका बज़र्ग से बात करने का, क्या कर लेगा तू, तुमने भी तो अपने हुसा उतार लिया ना, इस पर, तो क्या इसे थपड़ मार कर मुझे सुख मिला, इससे पूछो कि वहाँ पर यह नौबत आई क्यों, कि मुझे इस पर हाथ उठाना पड़ा, क्या इतनी वहाँ पुलिस वालों से हाथा पाई पे उतार आया था, तो क पुलिस स्टेशन में एक पुलिस ऑफिसर बर हाथ उठाने का बस्तम समझते हो, तुम कुछ करने से पहले आगे बीची का सोचते हो कि नहीं, आप कितना सोचते हैं कुछ करने से पहले, इशाल चुप कर, अज़ार लोगों के बीच उस गुंडे के नाम उच्छने से पहले आपने कुछ सोचा था, वो वाकिया अपने अभी आखों से देखा है, उस ब्यान पर दस्तकत करने से पहले आपने कुछ सोचा था, आपने सोचा था कि किन तक्लीफों में आपका परिवार आ सकता है, सोचा था आपने, रिशाल चुप कर, और जाई यहां से, काहितरी, आज मैं जान गया, रिशाल अब मेरे कंधों से उपर हो गया है, नागेश, नागेश बेटे, बेटा मत बोलिये मुझे, मर चुका है आपका बेटा, आपने आपी पहिचान को जिन्दा रखने के लिए मार दिया है उससे, बकवास बंद कर, मैंने कुछ गलत नहीं किया है, अगर मैं ऐसा नहीं करता तो तुझे बचाने के लिए आज मेरी ये पोजीशन ही न रहती, पोजीशन है तो सब कुछ है, अब मैं कोई भी गेम खेल सकता हूँ, तू लॉक अप में बहुत दिन तक नहीं रहेगा, पर्ध प्रधान साब, इस केस को जरा अप अलग नजरिये से देखिए, दो तीन तारीखों में ही इसका फैसला हमारे हक में हो जाना चाहिए, मेरा बेटा नागेश, सलाखों के पीछे चितनी राते रहेगा उतना ही भारी पड़ेगा सब को, तुम कौन सी अपील कब करते हो, और क राना साब, नागेश के लिए मैं कंपरेशान नहीं हूँ, वो मेरे बेटी जैसा ही है, फिर ये केस्त में चुटकियों में निप्ता दूगा, वैसे दो इस शहर में लोग देखते नहीं है, और देखते भी हैं तो बोलते नहीं, ये पहला प्रानी है जो देखता भी है और बोलता भी है, कामरे साब, मैं जैसे जैसे कहता हूँ, वैसे आप करते जाएए, मास्टर सच्चिदानंद अगनी होतरी सीधा है, सच्चा है, इमानदार है, और खास बात यह है कि वो दिल से काम लेता है, और जो दिल से काम लेता है, उसके दिमाग पर चोट करने चाहिए, कोली क्यों चलाई, कोली मैंने नहीं चलाई, कोली नहीं चलाई, तु कबूतर कैसे उड़े, मुझे का पता कैसे उड़े, देखिए, आप अपना ख्याल रखिएगा, देखो विशाल, तुम्हारी मा की कंडिशन देखने के बाद ऐसा लगता है, कि आप इने रेगुलर ट् लीजिए, अच्छा चलता हूँ, अच्छा चलता हूँ, अच्छा अच्छा जाए, परित्राण परायने, सर्वस्यात्रि हरे देवी, नारायनी, नमस्तर यह मास्टर जी प्रसाद लीजिए, अब पंड़ जी आपने मुझे प्रसाद की जगा बिच्छू क्यों दिया, नीचे तो परसाद गिरा हुआ है, एक दवाई नहीं है, इनकी 140 रुपे हुआ, अरे क्या मास्टर, तुम समझता क्यों नहीं, कानून का काम तो कानूनी तरीके से होगा ना, मैं सब समझता हूँ, पढ़ा लिखा हूँ, लेकिन जिस तरह से आप मुझे परेशान क्यों रिलाक्स अ मास्टर जी, रिलाक्स, आप तो हमारी मदद कर रहे हैं, फिर हम क्यों चाहेंगे आप परेशान हो, और आपने जो काम किया है, उस काम को करने के लिए हिम्मत चाहें, लेकिन हिम्मत करने से पहले आपने अच्छी तरह सोच लिया था ना, अरे आपलोग डरने है और तरवास त्रवाजे से इस तरह चोरी चोरी क्यों ले जारा है आप धक्का मत दीजिये नो खुर चला जा में ऑचाल भा तरहरा है आप आप सब्धु मैं श्रापी रेकिए आपको घर चोड़ने की लेजिए मास्टर जी आपका घर आ गया आप खामका चिंता कर रहे थे आए उतर ये आपका घर आ गया आपको घर की परशानी देख कर मा की तबियत पिकड़ती जा रही है अगर तुम बाबुजी को समझाओगे तो समझ जाएंगे इंसानियत के नाते जो उन्होंने किया सो किया अब कुनेगार कौन है और उसे क्या सजा मिलनी चाहिए ये तैक करने के लिए बैठे हुए हैं लोग ये उनका काम है अगर हर आदमी अपना काम ठीक से करता तो आज ये नौबत ही नहीं आती एक आदमी जो सचाय के लिए लड़ रहा है वो खुद परिशानी उसे चकड़ा हुआ है बहुत सवाल उटते हैं बहुत एक तरफ मां का परिशान चहरा पता नहीं आगे जाकर बाबुजी की लड़ाई क्या मूर लेगी मालोड नागेश राना पर लगी चार्शीट पर अपनी दलीले रखने से पहले मैं इस केस के बुनियाद पर रोशनी डालना चाहता हूँ मालोड एक सामाजिक संसाज शहर में बढ़ते हुए क्राइम के विशे पर चर्चा करने के लिए क्रॉस मैदान पर एक मिटिंग और्गनाईज करती हैं जिसमें पुलिस के बड़े-बड़े आफिसर्स, समाज सेवी और काफी तादाद में प्रेस के लोग भी मौजूद है उसी मिटिंग में चीफ गेस की हैसे से जस्पाल राना भी वहां मौजूद हैं उस मिटिंग के दौरान जस्पाल राना मंच पर खड़े होकर कुछ बोल रहे हैं तभी वहां फिल्म-े-नायक की तरह एक आदमी आता है और जस्पाल राना पर उंगली उठाता है शहर में कि उसने नागेश और उसके साथियों को एक लड़की को उठाते हुए देखा है मंच पर ये जबर्दस्ट ड्रामा किया मास्टर सचीदानंद अगनी होतरी ने लकिन सबसे पहले अदालत के लिए साफ होना बाकी है कि इस तरह की कोई घटना हुई भी है या नहीं मिलोड वरली नाके पे तीन बत्ती आलाके में रात को ग्यारा बजे जहां सेकड़ों लोग आ जा रहे हैं नाके के बाई तरफ चित्रा सिनिमा का टेक्सिस रैंड डाई तरफ हॉस्पिटल के सामने खुली हुई दुकाने ऐसे माहुल में कुछ गुंडे एक लड़की को जबरन उठाकर पुली जीप में डालते हैं उस लड़की की चीख बुकार वहां मौजुद लोगों में से किसी की कानों तक नहीं पहुँची सिर्फ मास्टर जी सिर्फ मास्टर जी ने ये नजारा बखु भी देखा लेकिन अपने किसी नजदी के पुलिस टेशन में जाकर इन्होंने कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं की शायद उस वक्त इनकी परेशानी ये रही होगी कि इन्होंने पुलिस को नागिश की मदद करते वे देखा है मास्टर जी ने उस वक्त पूरे होशो अबास में पूरी समझ के साथ काम लिया एक आम आदमी की तरह उन्होंने भी अपने आपको इस मामले से दूर रखना है बहतर समझा लेकिन अगले ही दिन क्राउस मैदान में इनका दूसरा रूप सामने आया जो शक्स ये घटना देखने के बाद डर कर पुलिस टेशन की तरफ बढ़ने वाले अपने कदम रोक लेता है वही शक्स हजारों लोगों की भीड में खड़े होकर जस्पाल राना के हाथ से माइक चीन लेता है माइक मैंने चीना नहीं था खुछ जस्पाल राना ने मुझे दिया था और ये घटना तीन बती नाके से कुछ दूरी पर हुई थी जज साब जितना सिनिमा की बाईं तरफ वल्ली विलेज को जो सड़क जाती है उसके पास कुछ रेलवेज की पुरारी बिल्डिंग्स है उन्हीं बिल्डिंग्स से उस लड़की को बाहर लाया गया था मैं जो कह रहा हूँ सत्ति कह रहा हूँ जज साब जिंदगी महालात कुछ भी रहे हो मैंने कभी जूट का सहारा नहीं लिया मेलोड मैं मास्टर जी से कुछ सवाल पूछने के इजाज़त चाहता हूँ इजाज़त है मास्टर जी बत और अध्याबक्त आपने एक स्कूल में कितने साल निकार है एक पूरन्मादेवीविड्याले में इक और प्रिशष है इससे पहले भी आप किस स्कूल बे थे? हाँ, एक सरकारी स्कूल बे चार साल चार साल? क्यों? आपके इस स्वाल का इस केस से क्या तालुख? यह मेरा जाती मामला है, मैंने कौन सी नौकरी कबोर क्यों छोड़ी? इस से अदालत कु क्या ले न देना? आप सिर्फ सवालों का जवाब दीजिए अदालत का काम अदालत पर छोड़िए यहां सिर्फ एक नौजवान की जिंदगी का सवाल नहीं है इस केस में एक समाज सिवकी शक्षित और उसकी प्रतिश्ठान दाओं पर लगी है बहतर यही होगा कि आप पैश में आकर जलाने की जाए आप धेरे के साथ मेरे सवालों का जवाब दें और मैं थाबित कर दूँगा कि मेरे पूछे गए हर सवाल का तालुक इस केस के साथ है अब बताईए आपने सरकारी विद्याले में सिर्फ चार साल ही काम क्यों किया क्योंकि वहाँ जो मैं देख रहा था एक अध्यापक होने के नाते मेरे लिए शर्मनाक था वहाँ के अध्यापकों ने शिक्षा जैसी सेवा को बाजारू बना दिया था स्कूल के बाहर दुकाने खोली थी उन्होंने और स्टूडेंट्स को टूशन पढ़ने के लिए मजबूर किया जाता था जब मैंने इस बात का विरोध किया तो मुझे तरह तरह के तरीकों से परिशान किया जाने लगा ठक कर ठक कर मैंने रहजाइन कर दिया आपने ग्यारा साल की सर्विस के बाद पुर्णी मगदेवी विद्यलक क्यों छोड़ा कि वहां के प्रिंसिपल रंगनात राव से मेरी बिगड़ गई थी कि मेरा अपना आत्म सम्मान बचा पाना वहां भी मुश्किल हो गया था लेकिन इस बार आप स्कूल से हटे नहीं आपको हटाया गया हाँ आप आप आशा कह सकते हैं मास्टर जी स्कूल मैरेजमेंट के रिपोर्ट के मताबिक आप अपने काम में गायर जिम्मेदार और लापरवाह थे मसलन हिंदी के पिरेड में आप अपनी क्लास से हमेशा गायब रहते थे ऐसा एक ही हुआ और क्लास से गायब होकर कोई मैं पाप का काम करने नहीं गया था हमारे स्कूल के चपराशी के घर गया था मैं उसे बहुत तेस बुखार था उसकी देख रेक करने वाला कोई भी नहीं था इसलिए उसके घर जाकर मैंने कोई दवाईयां लेकर दी थी और एक बारा ऐसा भी हुआ था कि आप अपनी क्लास छोड़कर सिधा अकाउंट्स डिपार्टमेंट में घुज गये और वहां के हैड मिस्टर चंदरकान कुलकरणी से आपकी हाथा पाई हुई आ अपने उन्हें मारा है हां ऐसा किया था मैंने क्योंकि स्कूल मेंटेनस के लिए ट्रस्स जो रकम मिली थी उसमें पांच लाख रुपे का घोटाला हुआ था और यह रकम प्रिंसिपल के अलावा और भी लोगों में बटी थी और इस घिनोंने काम को अंजाम देने के लिए सबसे बड़ा हाथ था जच साब जब मैंने उसे मारा तो उसे चराप पी रखी थी स्कूल जैसी संस्था से चुड़ा हुआ एक करमचारी स्कूल में शराप भी कराता था तो क्या गलत किया था मैंने क्या मैं भी दूसरे लोगों की तरह खड़े-खड़े तरमाशा देखत में और अब मैं आपको बता देना चाहता हूं कि मुझा अदालत से बाहर भी परेशान किया जा रहा है मुझे दिखागी तौर पर रफाहिज बनाने की कोशिश की जा रही है जजज साब पिछले कुछ दिनों से मेरे साथ एक खेल खेला जा रहा है जजज साब मैं कबूतरों को दाना डालता हूं तो मेरी सुरक्षा में तैनाथ गार मेरे पीछे ख़ड़ा होकर उपर गोली चलाता है पूछताश के लिए मुझे पुलिस पीछे के धरमाजे से अंदर लेकर जाती है पूछताश के बाद पुलिस टेशन से मुझे खर ले जाया जाता है तो जीप उल्टी चलाई जाती है और तो और मैं बंदिर में पुजारी से प्रसाथ मानता हूं तो प्रसाथ की जगा मेरे हाथ में बिच्चु रख दिया जाता है मैं यह नहीं कह रहा बाबजी आप कहना क्या चाहते थे आपकी कोई बात का मतलब भी नहीं बनता था वो कोट है बाबजी कोट मुझ से निकली हर बात को पकड़कर वो खेल खेलते हैं मजाक और वालिया आपने अपना मजाक मेरा नहीं सच्चाइक का हुआ था मैंने जो भ अचाहतर में कॉलेज की मैनेजमेंट कमेड़ी के साथ जो मेरा जगड़ा हुआ था वो दो साल तीन महीने और थारा दिन चला था तेरा अपरेल को उसका फैसला हुआ था मेरे हक में जस्टिस बीके चौधरी उसका जज्ज था क्या जिमाग फिर गया मेरा तू शनिवार को कि अधिक चलो कोट में कहीं हुए मेरी बाते बहकी हो सकती है उमर के बोज में मैं अपना दिमागी संतुलों भी खो बैठाओं ये भी सच हो सकता है लेकि विशाल ये तो नहीं हो सकता कि मैं शराप पीने लगाँ ये बोटल मेरे बैग में रखी गई है मुझे परिशान करने के लिए बस बाबजी अब आपको कुछ और बोलने की जरूरत नहीं हुआ है हुआ है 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 अब अंदर नहीं जा सकते हैं यह मेरे साथ है नहीं जा सकते हैं है तुम कौन दराने के लिए मना किया ना इसी भी साब मैं आप अब जी अब सब कुछ मेरे सामने होगा मेरे बाबुजी से क्या पूछा जाता है क्या लिखाया जाता है सब कुछ मेरे बाबुजी से क्या जाता है तुम ने दिया था तो फिर वो दारू की बॉटल भी तुम ने डाली होगी कहना क्या चाहता है तु कि वो दारू की बॉटल उस बैग में तुम ने डाली थी कंध बुम से केफू हुआ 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 कि देखिए गिरी बाबु विशाल का जल्दी छूटना मुश्किल है केस काफी बिगड़ गया क्योंकि उसने पुलिस वालों पर हाथ उठाया है कि आप कोशिश तो कीजिए वकिल साब कोशिश कर लेते हैं लेकिन चांसिस बहुत कम है मेरा नम सचिदा नदल्ग नी होतरी है मेरा केस भी आप इक की कोट में है मैं पुलिस का गवा हूँ एक तरह से मैंने कानून की मदद की है लेकिन कुछ लोगों ने मेरे बेटे को जूटे कून के इल्जाम में लॉकर में बंद करवा दिया है आप उसकी जमानत करवा दीजे बाद में उसका भी केस कानूनी तरीके से चले कोई बात नहीं जच साब मैं आपका बहुत आभारी रोंगा देखिए इस मामले में मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता पुलिस की करवाई में हमारा कोई दखल नहीं होता आप ने इस तारीख में केस को कितना तोड़ा है ये मुझे मत बताईए मेरे बेटे नागेश को लॉक अप के अंदर आज पूरे तेरा दिन हो गए यहां मेरी आत्मा पर बोज बढ़ता जा रहा है क्योंके मैं ही उसे मार मार कर पुलिस टेशन दख ले गया था ये सच्चिद अनंड स्कूल मस्टर दो हजार रुपे महावार की तनखावाला सरकारी गुलाम मुझ पर भारी पढ़ रहा है जस्पाल राना पर भारी पढ़ रहा है एक लड़की के अपहरन का चश्मदीद गवा बन गया है ये जानते हुए भी कि उस लड़की को मेरे बेड़े ने उड़ाया था मामूली सा मास्टर मामूली साब मास्टर चश्मदीद कवा जिसमें ये सब अपने आँखों से देखा है मास्टर सच्चिता अनंद अगनी होत रही है गामले साब नागेश को दो घंटे के लिए लाक अप से बाहर निका रहा है और ये बात सिर्फ तुमारे खास लोगों की जानकारी में होनी चाहिए और आज रात के लिए मास्टर जी की सिक्रेटिय हटा दो अब ये नया क्या है कुछ मुझे भी तो बताओ राना साब अब तो ये केस आने वाली इसी तारिक में निपड़ जाएगा देखकर बोलने की बीमारी है ना इस मास्टर को अब मैं जो उसे दिखाऊंगा कोल्ट में बोलना बहुत भारी पड़ेगा उस मास्टर को हुआ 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 करें तो हुआ है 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 माय दूद्र पीलो फिर दवायां भी तो लेनी है आपको नहीं बेटे और कितनी दवायां कि लाओगी मुझे मैं इतनी बिमार थोड़ी हूं आज पूरे पांच दिन होके विशाल को देखे क्या केते हैं वकील साहब कब तक छूटेगा वो वैसे हम पूरी कुशिश कर रहे हैं कि विशाल जल से जल छूट जाए कल हमने कोट में अपील भी कर दिये बस वो जल्दी भाहर आ जाएगा इतनी रात हो गई है यह भी अभी तक घर नहीं लोटे है हां हां क्या हुआ है नमस्ते नमस्ते एफ जें ज्यकर ब्दया कैसी है क्या बाथ है क्या फिर कुछ है कुछ नहीं है कोई बात नहीं है कै ऑल मैं तो इतनी राध तक किêu खास काम अभी नहीं रहा था तो कई नहीं ही गार्न में बैठा था अ हम आख लग गई है पता हैं नहीं छलいます कब आँख लग गई पता ही नहीं चला तो फिकर मत करो गायत्री अब इस अध्याय का समापन बस हो नहीं वाला है कल कोट की तारीक है ना सब ठीक हो जाएगा जल्दी छूट जाएगा तो मैं जैच साब को मिला था उनके बंगले पर बहुत नेक इंसान है मेरे केज का फैसला तो आज की तारीक में हो जाएगा उसके बाद उसके बाद मैं तेरी जमानत के लिए बहुत दौड भाग करूँ गा अब तो अच्छे अच्छे वकीलों से मेरी जान पहचान भी हो गई है तेरा केस में किसी अच्छे वकील को सौपूँगा पच्पन में तू मेरी इस घड़ी के साथ खेला करता था एक बार मैंने तरह स्कूल बैक से भी बरामत की थी याद है याद है मैंने तरह को एक चपत भी लगाई थी इचले कुछ दिनों से मेरे लिए घड़ी पेजांसी हो गई है इसकी इसकी सुईयों की रफतास से मैं ताल में नहीं मिला पा रहा हूं तो इसे ना इसे तू रख ले शायद कि शायद तू इसकी रफतार पकड़ सके जल्दी छूट जाएगा तो कि मास्टर जी आज कोट की कारेवाहे के लिए मांसिक तौर पर आप पूरी तरह से तैयार हैं हाँ मैं पूरी तरह से स्वस्थ हूं और तैयार भी आप का रहा ही शुरू कीजिए मिलोड ये रही पैनल अफ डॉक्टर्स के रिपोर्ट इस रिपोर्ट के बारे में मैं कुछ देर के बाद बात करूंगा मिलोड इस सच्चाई से इंकार नहीं किया जा सकता कि एक गवाह को अदालत की कारिवाही में जहनी तौर पर पर परेशान होना पड़ता है कानून के हाथों कोई गलत फैसला ना हो इसलिए अदालत में कुछ मुद्दों को बार बार दोहराना पड़ता है चेड़ना पड़ता है आज गवाह के कटखरे में खड़े एक अध्यापक के चेहरे पर परेशान ही देखकर मुझे भी बहुत दूख होता है माई लॉर्ड मेरे जिन्दगी में एक अध्यापक की बहुत बड़ी आहमेद है मैं बच्पन में बहुत बड़ा शरारती था और एक अध्यापक ने मुझे सुधारा था उसी अध्यापक से मेरे जिवन को एक सही दिशामीली इसलिए आज मैं हर अध्यापक के बड़ी इज़त करता हूँ आज कानून का हिमायती होने के नाते मैं अध्यापक को बचाने की कोशिश में लगा हूँ जहां एक तरफ इस बात की मुझे खुशी है वहां दूसरी तरफ अफसोस इस बात का है कि मेरी इस कोशिश में एक अध्यापक को परेशान होना पड़ रहा है हाँ तो मास्टर जी 13 अक्टोबर की रात को आपने जो भी देखा मैं फिर एक बारा दालत के सामने रख रहा हूँ आप एक बैयान को दोहरा रहा हूँ तो 13 अक्टोबर की रात को 11.30 ग्यारा बजे आप वरली नाके के 3.24 हिसे गुजर रहे थे आपने एक लड़की की चीख सुनी आपने देखा कि कुछ लोग एक लड़की को उठा कर पुलिस जीप में डालते हैं उन लोगों में से आप नागे श्राना को पहचानते हैं आप उन्हें रोकने के लिए आवाज भी देते हैं लेकिन ऐसे कैसे हो सकता है कि उस लड़की की चीख आप तक पहुंच पाती है और आपकी आवाज उन लोगों तक नहीं पहुंच थी नहीं इसकी भी एक वज़ा थी आप नहीं बताया था और बिल्कुल दुरूस्त था आपको याद है मैं मैं बताता हूँ मैं बताता हूँ जहां यह घटना हुई वहाँ पास में एक रेलवे ट्रैक था जहां से एक ट्रेन गुजर रही थी जिसकी वज़ा से आपकी आवाज दब गई हाँ ऐसा ही है तो यह आपने तीन बत्ती की बाही तरफ से यानि के चित्रा सिनेमा के पीछे की रोड जो वरली नाके की तरफ जाती है वहाँ यह घटना देख मतलब आप वरली नाके से काफी दूर खड़े थे टैक्सी स्टैंड की नाहीं तरफ यहलिए जहां खड़े तें के सामने खड़े थो कि पीछे उस चौका मशूर हनमानमंदिर था मैं मैं ठीक क्या हो ना आप हनमानमंदर के सामनेख थे ना कि आम मंदिर के पास खड़े थे ना नहीं मैं मंदिर के पास नहीं खड़ा था मैं चर्च के पास खड़ा था हाँ ठीक के रहे हैं आप आप चर्च के पास खड़े थे अच्छा नागेश और उसके साथियों ने लड़की को उठा कर जिस गाड़ी में रखा वो पुलीस जीप थी हाँ मैं कितनी बार के आ चुका हूँ कि वो पुलिस जीपी थी, पुलिस जीपी थी, पुलिस जीपी थी, हाँ तो अब आपका बयान वुक्ता तरीके से ये है कि रात के साड़े ग्यारा बजे आप वरली नाके से कुछ दूर हरमार मंदर के पास से आपने एक लड़की की चीख सुनी, आपने देखा वरली विलेज की तरफ जाने वाली रोड के पास रेलवे की पुराने बीडिंग से कुछ लोग एक लड़की को जबरन उठा कर ले जा रहे थे आपने गुसे से चिला करोने रोकने की कोशिश की, लेकिन उस वक्त नजदीक से एक ट्रेन गुजर रही थी आपकी आवाज दब गई, लोगों ने लड़की को एम्बुलेंस में उठा कर डाला और वो चले गए मेरी बात पूरी तरह से दुरुस्त है, ऐसा ही हुआ था उस घटना में लड़की चिला ही, आप ने देखा, आप चिला है, ट्रेन गुजरी, आप यावाज दब गई, लोगों ने लड़की उठा कर एम्बुलेंस में डाला, चले गए कुछ सुदार चाहते हैं आप इसमें, चाहते हैं सुदार कुछ, ने, सब कुछ ऐसे ही हुआ था, सोच कर बताईए, लड़की जिस गाड़ी में डाली गए वो एम्बुलेंस ही थी, मगर अब भी आपने बताया, वो पुलीश शीप थी, बेहतर यही होगा कि आप अपने लफजों में पूरी घटना अदालत के सामने रख दें, मैं रात को वरली नाके से गुजरा पूरी बात बताएए पूरी बात क्या वक्त था क्या टाइम था उस वक घड़ी में थोड़ा पीछे जाएए कहां से आ रहे थे आप कहां से आ रहे थे आप मैं आखरी लोकल से चिंबूर पे उतरा और बस लेने के लिए नाके से गुजरा मास्टर जी आप वरली नाके से गुजर रहे थे आखरी ट्रेन से आप चेंबूर नहीं महालक्ष्मी उतरे होंगे हाँ महालक्ष्मी आखरी ट्रेन इसका मतलब है कि आप 12.30 बज़े महालक्ष्मी स्टेशन उतरे एक बज़े वरली नाका पहुचे इसका मतलब यह है कि ये घटना जो घटी वो एक बज़े के आसपास हुई लेकिन आप तो बार बार ये दोहरा ते आ रहे हैं अपने बयान में कि ये घटना 11.30 के बीच हुई और अगर 11.30 बज़े तक आप वरली नाके पित थे तो महालक्ष्मी जिस ट्रेन से उतरे थे वो आखरी ट्रेन नहीं थी मुझे अच्छीता याद है मैं चेम्बूर आखरी लोकल ट्रेन से 12.27 मिनट पर उतरा था महालक्ष्मी उतरा था आप किस ट्रेन से किस वक्त कहां उतरे ये सवाल आपके लिए अभी खड़ा है वरली नाकी की वो जगह जहां खड़े होकर आपने ये पूरी घटना देखी आपके पिछे कोई इमारत थी आपके पिछे मंदिर नहीं था चर्ष था चर्ष बयान में कहा है आपने आप कभी महालक्स में उतरते तो कभी चेमबूर घटना के वक्त आप कभी चर्ष के पास खड़े होते तो कभी मंदिर के पास जिस गाड़ी में लड़की को डाला गया वो कभी पुलीश जीप होती है तो कभी अब्यूलेंस आप अपने ही किस्से को समझाने में अदालत का इतना वक्त ले रहें तो अदालत उस खटना तक कभ पहुंचेगी जो आप ने देखी अपनी ही कही ओई बात को बदलना फिर से कोई नई बात करना इसका मतलब साफ है कि आप अपनी किसी भूल किसी जूट को छिपाने में लगे हुए हैं जुटा नहीं हूँ मैं मेरी हर बात सत्य है 13 अक्टूबर को नागेश उसके साथ से को लड़की को उठा तो मैंने जिस गाड़ी में देखा था वो एक पुलिस जीब थी और ये हादसा रात को साड़े 11 बजे हुआ था और जहां से खड़ा मैं सब कुछ देख रहा था उसके पास एक चर्च था लेकिन कल रात को एक वजे चेंबूर नागेश ने जिस लड़की को उठाया था उसे उठाकर एक एमबुलेंस में डाला था और जहां से खड़ा मैं एक खटना देख रहा था उसके पास एक हनुमान मंदिर था ये दोनों घटनाए अलग अलग है वकील साब आपकी समझ मे पर नागेश ने फिर से एक लड़की को उठाया था मालोर्ड मास्टर जी के इस किस्से के तार को मैं छेडना नहीं चाहता नागेश जिसे क्राइम ब्रांच के लॉक अप में पुलिस सुरक्षा में पूरी एहतियाद के साथ रखा गया है उसे कल रात मास्टर जी ने चेम्बूर नाके पर देखा मालोर्ड मास्टर जी की दिमागी हालत को बहतर समझने के लिए मैं आपके टेबल पर रखी हुए रिपोर्ट पर आना चाहता हूँ रिपोर्ट में ये साफ है उन डॉक्टर्स ने भी मास्टर जी को दिमाग की एक खास बिमारी का शिकार पाया है क्या मतलब है आपका एक मिनिट एक मिनिट आपको बोलने का मौका दिया जागा एक मिनिट मालोर्ड ऐसे केसिस में पेशन की मेंटल कंडिशन ऐसी हो जाती है कि वो आँखों से देखता कुछ है और समझता कुछ और है मसलन सड़क पर वो भीड देखता है मजमा लगा हुआ है तमाशे का लोग मजा ले रहे हैं उसे लगता है किसे को पीटा जा रहा है पस या ट्रेन पकड़नी की जल्दबाजी में सामने से कोई भागता हुआ नजर आता है उसे लगता है उसका खून करने आ रहा है चीज से एक एक खास किसम का डर बना रहता है अभी रुमाल कलंग टेलीफोन साब बिच्चू इन सब की बनावट अलगया इनका कामकाज अलगया इनका रंग रूप अलगया बिलकुल अलगया अब आप मुझे बताई है मासरीजे आपके जिब में क्या रखा हुआ हुआ ह मैं आपका खेल समझ गया वकील साहब मैं समझ गया कि आप अदालत में ये साबित करना चाहते हैं कि सच्चितानन अगनी होतरी जो इस वक्त इस गवाव के कटखरे में खड़ा है एक पागल आदमी है लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं मैं पागल आदमी नहीं हूँ मैंने वही बोला है जो मैंने देखा है और मैंने आज तक जिंदिके में कभी जूट नहीं बोला है आप जानना चाहते हैं कि मेरी जेब में क्या है मैं आपको यहां तक बता सकता हूं कि आपकी जेब में क्या है मेरी जेब में ये कलम है जिससे लिखा जाता है मैं जानता श्डवाटूरी मैं जानता हूं कि टेलीफन से बात की जाती है कलम से लिखा जाता है हैं जानता हूं कि यह चष्मी कावर करते हैं तक अगे। तक नहीं हूं मैं चांता हूं यह कलम नहीं एक रिवाल्वर है और इसे आदमी मत सकता है आप जाना चाहते हैं कैसे आप जाना चाहते हैं कैसे यह देखिया है देख हुआ कैत्री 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 तेरा बाप सर फिरा था उसने मेरे सामने जस्पाल राना के सामने ऐसे हालात खड़े कर दिये के मुझे अपने ही हाथों अपने बेटे को लव लोहान करना पड़ा तेरा बाप मर तो गया लेकिन उसकी सजा अपी तक पूरी नहीं हुई कहते हैं के बाप के शरीर को जब तक बेटे के हाथों आग ना मिले उसे मौक्ष नहीं मिलता और मैंने कुछ ऐसा बंदोबस्त किया है कि मास्टर की चिता को तेरे हाथों आग नहीं मिलेगी कोर्ट आउडर के हिसाब चाएं एक मामूली से स्कूल मास्टर का खून इतना गरम होगा इसका मुझे अंदाजा ही नहीं था कामले ठंडा करो इसे ठंडा करो इसे अगा... इसका मुझे पेलान यताविहाय और इसका मुझे पिन्डार मैं आछारी रानि विहाय दूलै नहीं कि यह लेके जारे कितने जल्बास है क्यों मेरे बच्चे में आया मेरे बेटे को दाने दो क्या कह रहे हैं कामरे साब यह कैसे औरेस हुए एक बेटा आपने पिता का अंते इंसकार नहीं कर सकता चलो चलो जल्डी कर शौर्थी को जी लुक जाओ मैंने कहा ना जब तक मेरा बेटा नहीं आ जाता यह अरती नहीं किसी जाएगी चुड़ाओ गामरे साहब विशाल मास्टर जी का इकलोता बेटा है क्या आपका कानून आपकी अदालत ये भी नहीं जानती के पिता की चिदा को देखिए गरीवाबू कोड के ओर् भलाई के लिए हैं हमारे डिपार्टमेंट को इंफोर्मेशन मिली है कि कुछ गुंडे जैसे लोग विशाल की गेम करना चाहता है उसके बाहर आने से शेहर में खुन खराब हो सकता है और इन औरस के साथ हमें इंस्ट्रेक्शन है कि मास्टर जी का अंतीम संसकार साथ बज जिस तरह अदाल्य चाहती है उसी तरह जला दीजे इस आत्मी के साथ यही होना चाहिए पेचे के हातों आग नसीब नहीं होने चाहिए इसके शरीर को जिंदगी बर सच्चाही और इंसानित की फूजा करते रहे इसके सथा तो मिलनी चाहिए मिलनी चाहिए ना हातों सही है जिला दीजे, चलो भाई, लो लो, जिला दो बांदो इसे, इसके साथ ऐसा ही होना चाहिए, लेकिन काम ले, राख का धेर सिर्फ ये सची दानन दगनी होते ही नहीं बनेगा, बलके मेरे बेटे के क्रोथ की आख से, जस पाल राना से लेके तुछ तक सब बनेगे धेर, राख क्प्च्छ थाओ फीर है कर रख थाओ पाले होज़ थाओ, घाओ, पढ़स, अँदो जिला दानन दुछ आख, बनान दो दो अचाओ, येंगाँ, ठाटू खिर रहाओ, लो बनाना दो बनान दो नहीं राख, बनाना दो आख, लो खिरे रहाओ, बनाना हुआख, बनाना दो कि अवार कि रखर कि अ यह भुआ कर दो सकते कि अ अ कि अ कि अ बुआ कि अ कि अ अ फब कि अ अ कर दो अ बुआ वगो अ भुआ अ देज़ शेज़िए! पूर्णा साहाँ खबरदार अगर जेब से चिठी निकाली बंटेश्वर राना साहाँ मैं तो रुमाल निकाल रही हूं जी अब देखे राना साहब इस बार बड़े भईया ने कौन सी चाल चली है लिखा है भती जी की शादी तब तक नहीं हो सकती जब तक वो जमीन ना बेश दू अब आप ही बताईए राना साहब जमीन को बेश कर मैं अपने दादा की आत्मा को दुखी तो नहीं कर सकता ना जी व जाओ अच्छा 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 राना साहब विशाल जेल तोड़कर भाग गया अच्छा कांबले साहब ये खुश खबरी देते हुए आपका सीना तो बहुत भूल गया होगा तो अब अपरादी जेल तोड़कर भागने लगे है चलाब मैंने तुमसे कितनी बार कहा थ जाई इट झाई गया हुए रागने अच्छा अच्छा फिसकाले कर दो टो कर दो ambitious करने कि मेरे पिच्छू बढ़े वाँ, चीज भाई जेंगे मेरे पिच्छू बढ़े मेरे पिच्छू बढ़े कुछ लड़े के आंके कुछ पीछे करे कुछ चात के ओबर कुछ नीचे करे पिच्छू बढ़े मेरे पिच्छू बढ़े पिछू पड़े, मेरे पिछू पड़े देखो देखो जरा दिवान यहां कितने है इक शमा है तो परवान यहां कितने है अपने जोबन की नजारों को छुपाओं कैसे बड़े मुशिकल में हुमें जान बचाओं कैसे संझो इनको यह पादर बड़े कुछ छत के ऊपर कच्छ नेचे करे पिछू पड़े, मेरे पिछू पड़े पिछू पड़े, मेरे पिछू पड़े एगाद, इस अनली मैं प्रॉबर्स तांट सी और तांट तांट कोई ना जान मेरे उम्रापी सत्रा है मेरे मासूम जवानी को यहां खतरा है कोई आफोस मेरे दिल पर यहां भार करे कोई कुछ दे कोई चुप चुप की मुझे प्यार करे कैसे बच्छों में यहां सारे चड़े कुछ छत के ऊपर कुछ नेचे करे पिछू पड़े, मेरे पिछू पड़े कुछ लेरे के हांगे कुछ पीछे करे कुछ चत लेके होबाद कुछ नेचे करे कुछ पड़े, मेरे पिछू पड़े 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 अ हो एह! यद्आए ये! यद्दोन एह! ये, ये, destruction! ये, ये, come Holy Spirit! कि अख़ लुटब लुट लुट लुटलगा हुट बोट लुट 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 अत्र वाव हो करेंग लुकित हैं लुकित है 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 अइस दो है राना साथ विशाल को देखते ही गोली बार देने के ओर्डर्स है आप देखते जाएए 24 गंटे के अंदर उस विशाल की लाश आपके सामने होगी राना तेरे नागेश को चिता पर लिटा दिया है मैंने क्या? तेरी वज़े से मैं अपने बाप की चिता को आग नहीं देपाया था मगर तू अपने बेटे की जलती हुई चिता को देख सकता है क्या वख्वास कर रहे हो तुम? नागेश को किसी शमशान में चलाकर मैं उस शमशान को अपवित्र नहीं करना चाहता था मैंनों उसे कपासवारी के पीछे एक कटर के पास चलाया है गाना वक्स से पहुंचेगा तो आग मिलेगी तेर करेगा तो राख क्या हुआ रहा रहा साम? यह आग कैसी? यह आग नहीं यह नागेश है नागेश मैंने पहले दिन इससे कहा था भाया शर्मामा जो भी बात कर लिए कर लो सिधा अगर जोग भी करो इसे तो सीरियस हो जाता है यह सीरियस तो है यह ऐसा ही है अगर चार्ट आगे होती तो इसका जवाब पूछो इसे सही है सही अगर चार टांगे होती नहीं इसकी तो क्या हाल है प्रधान साहब अपने परिवार वालों से नहीं मिलवाओगे हाँ क्यों नहीं यह मेरा बड़ा बेटा है विनो अमरिका में डॉक्टर है यह अट्री बड़ी बहो है यह मेरा चोटा बेटा है पट्टा में फैक्टरी प्लान कर रहा है यह मेरी वाइफ और ये मेरा पोता है रिकू रिकू, मेरा नाम विशाल है मैं तुम्हारे दादा जी का एक लाइन्ट हूँ तुम्हारे दादा जी ने मुझे एक बड़े मुश्किल से केस में डाल दिया है जिसका क्या हलोगा, मुझे नहीं मालूँ तुम जानते हैं तुम्हारे दादा जी क्या है मैं बताता हूँ कानून की दुनिया में बहुत बड़ी जगा बनाई है इनोंने अदालत में केस जीतने के लिए इनका फेका हुआ हर तीर निशाने पर लगता है सचा जूट के फर्क का ये यूँ खुलासा करते हैं यो इनसाफ की कुर्सी पर बैठे हुए किसी भी जज़ की कलम इनकी दलीलों के खिलाफ में ही उपते आदमी तो इतने नेक है कि खुद की तारीफ सुनना भी पसद नहीं करते है जाओ तुम अपने कबार जाए जाओ क्यों प्रधान साब खुद की तारीफ सुनकर पसी ना रहा है किसी के मुझ से कोई आवाज नहीं निकलेगी कि कहते हैं जब मेरा पाप मरा था तो मेरी माँ की आवाज बत हो गई थी बच्पन में तुझे एक अध्याबक ने सुधारा था उस अध्याबक की वज़ह से तुझे एक नहीं दिशा में ली थी और मुझे एक वकील की नहीं प्रदान साहब बड़ी बड़ी अदालतों में उची अवाज के साथ जिसकी उंगली उठते हो वहाद जोड़कर माफी मांगे अच्छा नहीं लगता मुझे मत मारो मैं कोर्ट में तुम्हारे ले कुछ कुछ भी कर गोर्ट तु कभी देख नहीं पाएगा प्रदान देखता तो तू इंसानों जैसा है तो टांगे मूँ हाथ सर पर तेरी नसल तेरी कौम कुछ और ही है तू इस दुनिया से अलग है प्रदान और हम अलग देखना चाहता है देख मेरे खुन का रंग लाल है तेरे खुन का रंग लाल नहीं हो सकता मशूर वकील अशोक प्रदान गोल्ड मेडलिस्ट अब इस तुनिया में नहीं रहें कल अपने बाप को कंधा देते वक्त अपने दिल और दिमाग में ये बात कायम रखना के इत पाप को नहीं पाप को कंधा देरे हो हलो defence काँ वो रहें तुम फिकर मत करना नागेश मैं आभी वहाँ पहुंचा अच्छा मुझे ये बताओ आदमी इस वक्त कहा है वो इस वक्त यहां नहीं है वो बाहर खाना लाने गिया है अब बहुत डर लग रहा है काने साब प्लीज आप जल्दी आये काने साब प्लीज जल्दी आये तुम डर्णा मत मागेश मैं आभी वहाँ पहुंचा कामले साब कामले साब इदा रुका कामले साब जल्दी आप जल्दी आप जल्दी कारा यह ते लिए खाने से खुर खुर वश फब घई जो खुर्युट ऌजच्छ खजब खुर्य लुट तूबए औो हर फिया खो, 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 खो. कर दो कर दो खाय और प्रहा की ते mix को आपने ली! लुग मुग मुझ अपने इज लुग अ उली इन झाप एञी को इसे हो आस हा उने हो उन्दों पह उन्दों हा आया हौ अी हा यह गां पहां ए захके बन मेंहां तो पहां क्यशे को भी एается ही हा आए को उने है तरह को दो एार… हूं खौाहे जब कट्र शृ कुज़ कि खज फूमय है है इया कल नब कर बाद kayak हहाँ मैं हु़ मैं इज इमे found खाइ, बली उर खाइ क्लокकर बाता खाइ ऩाइ ताह यह ताह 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 हालो रानसाम, मैं पढ़िल बोर रहा हूँ, विशाल यहां नेशनल होटल में बैट के चाय पी रहा है? दो रहा हूँ, नागेश को टेक्सी में देखा है, गारी रोक। क्ल्सके रहा हूँ, नागेशैंक। कि यहां को गाली रोकी, आगे आगे ले, आगे बड़ा अगेश, अगेश, अजडेश, अिएको रगो! – अगेश, अगेश, ऐन फचेशने, अगेश, अगेश, अगेश! – अगेश, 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 लोगो, ऍ Grad सिग transitioning, है ऑगे जस घरो नगगे जसे हैं डगे ताहिजुच करलẹrieben करली झाला कि यस अाहिज चारवर म्रावyt नही है जसे मय की चारवर ताहिए ज से फंट टलावर कर ड् 시र्द है जटी जरगो ते जर खंट नागे, नागे, मेरे बच्चे, नागे गाना याद है तुमने जेल में आकर मुझसे क्या कहा था विशाल अगनी होतरी मैंने ऐसा बंदोबस्त किया है कि तुम अपने बाप की चिता को आग नहीं दे पाओगे प्याद है, अब कैसा लगा मेरा बंदोबस्त ताम जदे अरा मुझे नहीं मरना जी आपके साथ, बचाओ, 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 बचाओ बढ़ देश्वर, दुलाईस ले बचना है तो निकल ले धालपूर, राना जी तो गए चसा लेख वरे, बचाओ, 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 भ्याओ, बचाओ, जी तो अकाओत साथ य्दयर को अराओ कि अघ। झी झी ऐुलाओ झाल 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 हाई लाई बंके पाल कि अ क्या हाई भाल कर दो! कर दो! तो! कर दो! कर दो! झाल झाल जाल झार पहलां पहलां जब खजऊ खजँ कि वहलां oj! जब खजऊ.. kicking जब immediate पहाँ मिल्स अगी मैजारी जलłość सोगमS तयाते हैं हम अप्र। लाओए का! कर लो खडाने हाग! झाल थे कोई अजाओए अ झाल राओड़ हैं एल पर दो भाँज़ इलो गज़ अज़ जाज़ एले जाज़ झारे में जात वीते हैं, जात वाला वीते बाहत हैं. वहा हैं. ठी जा भाकू करता है. ठीजिए वो ए फिर में ने उन प्रहता है. हाँ! और रे ऑरख और और पिर वर एफ वप oldu हुआ है 5 हुआ पिर ए दोल ऐ आट! झाल, झाल, झाल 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 प्रशाल तुम्हारे दूसरे पक्ष को जान लेने के बाद ये कमेटी इस नतीजे पर पहुंची है कि तुम्हारी उम्र कायद को कम करके सर्फ चार साल कर दिया जाए कम मत कीजिए मेरी सजा मत कम कीजिए मेरी सजा में से कुछ साल कम करके आपके हाथ से कोई बड़ा काम नहीं होने वाला अरे अगर कुछ काम करना ही है तो फिर हलात ऐसे बनाई है कि फिर मेरे जैसा विजाल यहां बैठ कर आप लोगों को शर्मिन्दा ना करें वह थे मेरी सजा कम करने मेरी सजा कम करेंगे सजा करें 경ि ने से केसे метा मेरी सिर्घ इक या कहा कम कि फिर ना करें आप अ लोगों करें इस जा करेंगे है je अ यह दोग्य करें आप 시ता कम करेंगे झाल झाल